जी कंटिडिम। कुणना कारेक्रमा अम्शों मी अंदर्गी तेलसिंदे COVID-19 Overview, Symptoms, Risk and Prevention इअम्शों मी इदा अनंदर्तो माटलाडी lecture इच्छी मनलो उन्ना संदेहालनु निवृत्ति जैडानिकी डाक्टर आतिफ निजामी गारू, MD Almonology नेम्स हैदरबाद मरियो प्रेसिडेंट्ट डेर सेटी हैदरबाद मन मद्धिलों उन्नारू आरू अनुनित्यों COVID-19 वच्चिन दग्गर नूंडी इदे कार्यक्रमानी प्रारम्मेंची इदे ट्रीट्मेंट्टलों निमग्ललाई उन्नारगा बट्टी मरि सरीयन समाधानालू वारिद्वारा मनू रावट्ट्ट कुनिया उकाश मन्नू सरे कारेक्रमानी मंदू कदीसकेलदो मंदू दैव गृंदमेना दिव्य गृंदमेना कुरां तो मनू कारेक्रमानी पठनम्तों प्रारमेज कुन्दाम हाफिज मुहम्मद मुबीन अदिंगर अमीर मुखामी लिंगम पली वारी पुरान पारायनम तो इकारे करून प्रारम मुटुली जी मुबीन सब शुरू कीजिए तिलावत आओजु बिल्लाहि मिन श्चैतानि र्रजीम बिस्मि ल्लाहि र्रह्मानि र्रहीम इधा श्चम्स कुब्रत वाइदा नुजूम कदरत वाइदा जिबाल सुइरत वाइदा ल्लाहि ल्ला सुछरत वाइदा ल्चुश र्रोड़ खुचरत वइजा अजगार सुजड़त वइजा अजगार शुजड़त वइजा नुफोस जुबज़त वइजा अजब अजब इजब अजब झुबचलत वा इजा सुछूफ नुशरत वा इजा स्वाव कुशितत वा इजाल जहीम सुछरत वा इजाल जन्मत अजलिफत अलिमत नफस मा आफदरत फला उक्सिम बिल्कुनस इल्जवार इल्कुनस वल्लेल इजा असा स्वा इजा तनफस इन्नहु लकावल रसूल करीम दी कुवत इंद दील अर्श मकीन मुता इंकं म अमीन वमा साहिब कुम बमजनुन वलकद राहु बिल अफुकिल मुबीन वमा हुआ अला अल्गाइब बिजनीन वमा हुआ बिकोल शैतान र्रजीम पाइन तजहबून इन हुआ इल्ला जिकुर लिलालमीन लिमन शाओ मिनकुम अन यस्तकीन वमा तशाओून इला अन यस्ताओ बिला अन यस्ताओ अल्लाहु रब्द अल्मीन सद्दाओ ल्लाहु अल्दीम इपड़ वरकु हाफिज मोहम्मद मोबीन अपिन गारु दिव्यग्रंदमेन पुरान पारें तो कारिक्रमानी पारम्मेंचरु इपड़ु स्रीमती मोबीना मोबीन गारु इवाक्ष्याला तेलुग अनुवादान्नी अदे विदंगा उर्दु अनुवादान्नी चादवर सिंगा आवनी पूर्चु मानुआ अस्सलामु अलेकुम वर्रहमतुल्ही वर्रकातु शुरू अल्ला के नाम से जो रह्मान वर रहीम है जब सूरज लपेट दिया जाएगा और जब तारे बिखर जाएंगे और जब पहार चलाएंगे और जब दस महीने की हामिला उन्हिया अपने हाल पर छोड़ दी जाएगी और जब जगनी जान पर समेट कर अखेटे कर दिये जाएंगे और जब समंदर भटका दिये जाएंगे और जब जाने जिसमों से जोड़ दी जाएगी और जब जिन्दा गाडी हुवी लड़की से पूछा जाएगा के वह किस खुसूर में मारी गई और जब आमाल नामें खोल दे जाएंगे और जब आस्मान का परदा हटा दिया जाएगा और जब जहन्म दहकाई जाएगी और जब जन्नत खरीब ले आई जाएगी उस वक्त हर शख्स को मालिम हो जाएगा कि वो क्या लेकर आया है पस नहीं मैं खसम खाता हूँ पलटने और छुप जाने वाले तारों की और रात की जबके वो रुखसत हुई और सुभा की जबके उसने सांस लिया ये फिल वाके एक बुजरुग पैगंबर का फौल है जो बड़ी तवानाई रखता है अर्श वाले के हां बुलंद बर्तबा है वहां उसका हुक्म माना जाता है वो बाइतेमाद है और एहल मक्का तुम्हारा रफीख मजनून नहीं है उसने उस पैगंबर को रोशन उफ उपर देखा है और वो गएब के इस इल्म को लोगों तक पहुंचाने के मामले में बकी नहीं है और ये किसी शैतान मर्दूत का खौल नहीं है फिर तुम लोग किधर चले जा रहे हो ये तो सारे जहां वालों के लिए एक नसीहत है तुम में से हर उस शखस के लिए जो राह रास्त पर चलना चाहता हो और तुम्हारे चाहने से कुछ नहीं होता जब तक अल्ला रबुलालमीन ना चाहे सदख अल्लाहु नजी लिलगूस तर्जुमा पड़दीजिये अनन्त करु नामयुडू अप्पारक्रुपाशीलुडू अईन अल्लाह पेरुतो प्रारम्पिस्थुन्नानू इरिवई तोम्मीदिया आयत्तुलू अवतरना मक्कालू उककटी नुण्डी पडणाल्गू आयत्तुलू स्जीवंगा पातपेट्डबडीन बालिकनू नीवु एतप्पु वल्ला हत्याचेय वड़्डावनी अडिकिन अप्पुडू। कर्मल पत्रालो तेरुआ बडिन अप्पुडू। आकाशानी कुन्न तेरा तोलगिंच बडिन अप्पुडू। नरकम मुडिरत पडिट अप्पुडू। स्वरिगम् दग्गरकु तीसकु राबडिन अप्पुडू। अप्पुडू। प्रती मनिष्टी की तेलिसी पोई इन्दी तानेमी तीसुकु वच्चाडू। पदिहेनु नुन्डीरिवेद्धों इधि आयतुल। कन्नुका मीरनिकुनेदी एंता मात्रं डिज्जम कादू। मरिलिपोये करुणमय गैये नक्षत्रालु साक्षिगा। गडिचि पोयी नपपडि रात्री साक्षिगा। उपिरी पील्चिकु नपपडि उदयम साक्षिगा। नेनु चेबुत्तुन्नानु। इदि दिच्चयंगा अत्यांत गोरवनी उडेन उक संदेश हरुन्नी हक्तु। आयना एंतो शक्ति संपन्नुडु। सिम्हा सनाधि पतिवद्ध आयनकु गोपस्तानमोंदी। अक्कड आयना आग्नेलु पाटिंच बडत्ताई। आयना एंतो नम्मकस्तुडु। ओ मक्का प्रजलारा मी सहाचरुडु पिच्चिवाडु कादु। आयना आसंदेश हरुन्नी प्रकाश वन्तमैन दिग्भन्नलंपैच उशाडु। अधिगाका आगोचार विशयालको संबंधींचिना इग्न्यानानी प्रजलको अंदींचिये विशयमलो आयना लोभी काडु। इदी शापकरस्तुडएन ये पैज्शैतानु वाक्टु कादु। अलांटप्पुडु मीरु एटु वेल्ली पोतुन्नारु। इदी सकल्ललोकाल वारी कोरगु ओकहितो पदेशम। मीतो, मीलोरुजु मार्गान नर्जबरीन प्रतिवेक्ति कोरगु। सकल्ललोकालकु प्रभुवैन अल्लाह तलदन्चुनंदुकु। मीर्यो तलचिनंत मात्रान एमिकादु। सदखल्लाहु लल्गु लज्जी। प्रभुवैन अधिन गारनी तेले जये वलसिंदिगा 409. अलो, गुट इवनिंग एवरिवन, अस्सलाम आलेकुम। तमाम हाजरीन का और रुफगा का इस प्रोग्राम में इस अखबाल है। चन चीजे मैं आप लोगों के सामने अर्श करना चाहूंगा। क्योंके ये कोशन सेशन है और एक ओपन सेशन रखा गया है। इन्शालला जैसे ही डाक्टर साब का प्रोग्राम होगा, उसके बाद ये मौका दिया जाएगा। इसके लिए चन्द अहम चीजे मैं आपके सामने शेयर करना चाहूंगा। अगर सादिक साब चाहें तो बाद में उसको कुछ चीजें ट्रांसलीट कर सकते हैं तल्गु में, मैं उसको उर्दू में कहा देता हूं। आपको यहां पर फिलहाल म्यूट किया गया है अगर आप कुछ कहना चाहते हैं तो आप अपना हैंड रेस करें तो हम यहां से हम उनको मौका देंगे और उनके माइक को अन्मूट करेंगे और फिर वो कुछ कहे पाएंगे। दूसरी बात यह कि अगर आप कहना नहीं चाहते तो आप चाट बॉक्स में टाइब करके अपना कुछन कर सकते हैं और डॉक्टर से कुछन पूछ सकते हैं। तीसरी बात यह कि अगर कोई कुछन आप आन्लाइन देख रहे हैं यूटूब आप देख रहे हैं और आप कुछन करना चाहते हैं तो फिर आप यूटूब पर भी टाइप कर सकते हैं चाहे तिल्गू हो या उर्दू हो उसको इंशालला पढ़ा जाएगा जजाक अल्लाइब मित्रिल्लर इपड़ू इकारिक्रमा उद्ज्येश्यों नी अंदर की तेल्सी मिटलिगा इटीवलकालम लो मरी प्रपंचान्नी कुदिपी वेस्पुनन समस्या प्रपंचान्नी भयों गुपिटलो कि नेटिवेट में कादू जनालनी वणिकिस्तुन्दू लोग करोना वेरस का नाम सुनकर ना सिर्फ प्रेशान हैं बलके घबराहट का और दिल के अंदर खौफ एक स्ट्रेस्ट कैफियत इस वक्त अवाम के अंदर पाई जाती है आज का हमारा ये आनलाइन जो प्रोग्राम हम कंड़र्ट कर रहे हैं इसकी वज़े ये है एक अद बहना पहले हिदरबाद में करोना अपनी आब उताब पर था उसके बाद वो अजला की तरफ फिर अजला से मंडल मंडल से गाउं की तरफ इस वक्त ये बड़ी तेजी के स लात आगे बढ़ना है अगर मैं ये को हूं तो बेजा नहीं होगा कि इस वक्त अजला में डिस्टिक हेटकोर्टर्स में इसकी काफी इंटेंसिटी पाई जाती है और फर्स्ट सेकेंड लेवल के टाउंस में भी जो है ये बेरहाल करोना बड़ी तेजी से पहलते जा रहा ह दोस्तो इसका नतीजा ये है वर्ल में हम देखते हैं इस वक्त तकरीबन एक करोड़ सब्तर लाग लोग इसके मरीज बने और इसके नतीजे में साथ लाग लोग अपने जानों को खोड़े हैं अंदुस्तान में लगबग सोला लाग लोग इस इन्फेक्शन का शिकार हुए हैं तो लगबग चांटीस पैंटीस हजार लोग इसकी वज़े से मर चुके हैं चलंगाना में लगबग साथ हजार और खरीब 500 लोग जो है इसकी वज़े से मरे हैं दोस्तों यह बात हमको अच्छी तरह मालूम है कि यह जो हिसाबाद दे रही है चाहे वह इंटरनेशनल लिवल हो नैशनल लिवल हो स्टेट लिवल हो हम अपनी आँखों से देख रहे हैं कि यह इसका इंटू 10 टाइमस को मल्टिप्लिक किया जा सकता है इसके बावजूद के अंदर पाया जाने वाले खवातीब और बिजनिसमें इंपलॉईज यूथ स्टूडेंट हर कोई इस करोना की मसले को लेकर परिशान है करोना आता है नहीं आता है कलग बात है लेकिन करोना एफेक्ट होने से पहले आदमी को क्या एहतियाती तदाबीर अफियार करना चा नहीं आजाए तो तब कैसी एविए और उस आदमी को बिल्कुसूस कैसी एहतियार करना चाहिए फिर आस-पास कैसी जो है प्रिवेंचिन प्रिवेंटिव मेजर्स करना चाहिए और खैदिली जाना चाहिए और खानपान के दर तब्दील लाना चाहिए यह आहारी बात आतिफ इसमाईल साब हमारे सामने रखेंगे तो मैं आपका वक्त ज्यादा लिये बगएर डाक्टर आतिफ इसमाईल सहाब का तारुख करा दू डाक्टर मुहमत आतिफ इसमाईल निजामी सहाब ये M.D. हैं पल्मनालजी में इस वक्त निजाम इंसिट्यूट आफ मेडिकल साइंसेस जिसको नीम्स कहा जाता है उसमें वो एक सूपर स्पेशलिजेशन के फील्ड में बिल्खुस पल्मनालजी में पल्मनालजी से आप जानते हैं फेपड़ों से मुतालख जो इलाज होता है उ और कोविड का खास एरिया इनसान के पेपड़े ही हैं तो इस लिहाज से डाक्टर आतिफ इसमाहिल सहाब इस बीमारी के स्पेशलिस्ट हैं तो डाक्ट साब निम्स में इस वक्त फिजीशियन के अलावा डेर एक डॉक्टर्स की और्गनिजेशन है उसके हैदरबाद के सि आतिफ इसमाहिल सहाब से खाहिश करूंगा कि वो अपनी गुफ्तवू का आगास करें हमारे पास डाक्टर साब की गुफ्तवू के बाद इंशाल्ला को से नवर का मोखा रहेगा प्रियमेन सोधरा सोधरी मनलारा इपड़ो डाक्टर आतिफ इसमाहिल गारू यंडी पर्म जेड़ान की समसे धंगा उंडवल सेलिगा कोर तुना डाक्टर आतिफ इसमाहिल गारू तमप्रसंगानी प्रारम इंच वल सेलिगा कोर तुना बिसमिल्ला रह्मान रहीम असलाम आलेकुम रहमतल्लाहिव वरकातो मेरी आवाज आ रही ना जी जी आ रही आपकी आवाज और स्क्रीन पे आप लोगों को ये प्रेजेंटेशन भी नजर आ रहा हूं जी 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 तो सबसे पहले तो मैं जमेदारों का शुक्रिया आदा करत हूं कि उन्होंने एक बहुत ही एहम टापिक पर ये उन्वान जो है इसको मुन्तखब भी किया है और इस पर एक प्रेजेंटेशन मुझसे रखने की खाहिश की हैं मैं इस बात की कोशिश करूंगा कि इन्शालला आने वाले 40-45 मिनिट के अंदर इस कोविट से मुतालिख जो जरूरी मालूमात हैं जो अवाम को मालूम होना चाहिए उन चीज़ों को मेडिकल टर्मिनालोजिस के अलावा सिंपल लैंग्वेज में रखने की कोशिश करूंगा ताकि ये आम फहम बातें सबकी समझ में आएं इसके बाद इंशालला अगर आप लोग के जहनों में को कोविड जो है ये एक वबा है जिसको हम अब मौजूदा हालात में पैंडमिक कह रहे हैं और ये पैंडमिक इसलिए है क्योंकि इसने बहुत तेजी के साथ पूरी दुनिया को अपनी लपेट में लिया है और पूरी दुनिया इस वक्त इससे मुतासर है और अभी जैसा के अंदर केरला में नमुदार हुआ जहां पर कोई पेशेंट जो है बाहर से आया था लेकिन उसके बाद हम देखते हैं कि तेजी के साथ ये बड़े शहरों में ये वबा शुरू हुई जिसमें चन्नाई हैदराबाद देलही बॉंबे पूने वगएरा ये शहर मुतासर अब छोटे शहरों तक फैलना शुरू हो गई अब ये जरूरी है कि हम इसके बारे में जो सच्चाई है उससे वाकिफ हों हमारा जो रवया होना चाहिए वो दोनों एक्स्ट्रीम्स के बीच का रवया होना चाहिए ना तो हमको इससे बहुत ज्यादा खवजदा होना है पर हमारे लिए नुकसान दें तो लहाज़ा हमारा जो करेक्ट एटीट्यूड होना चाहिए वो इन दोनों एक्स्ट्रीम्स के दर्मियान में है ना तो हमको खुद खवफ में मुक्तिला होना है और ना लोगों को परेशान करना है और ना बहुत ही इसको लाइट लेना है और लंबा अर्सा गुजारना ये पहले जैसी बात समझ में आ रही थी कि ये कुछ दिनों की बात है लाप डाउन की बात है लाप डाउन जैसे खतम हो गा तो ये वबा खतम हो जाएंगी कुछ महीनों की बात है लेकिन अब ये उससे आगे बढ़ कर ऐसा लगता है कि कम असकम ये पूरा साल शायद हमको इसके साथ गुजारना होगा और मुम्किन है कि इससे आगे भी ये बढ़ जाए तो ये एक लंबी चलने वाली बीमारी है जिसके साथ हमको अपने जिंदगी के जरूरी कामों को भी अंजाम देना है तो हमारा रविया इसके सिलसले में क्या होना चाहि वाइरसे की फैमिली जिसका नाम है कोरोना विरीडे आप राइट साइट पे स्क्रीन पे इसका इसकी इमेज देख सकते हैं जो एलेक्टरन माइक्रोस्कोपिक व्यू है इसका तो यह इस वाइरस की शकल है जो एक बॉल की तरह का वाइरस है और यह वाइरस इंसानों के जादा एफेक्ट जो है वो लंग्स पर होता है और साथ से मुतालिख जो बीमारियां है उसमें इनसान मुक्तिला होता है यह जो फैमिली है करोना विरीडे इसी के जो साभी खुन रहे हैं जो वाइरस इसमें हम देखते हैं कि सार्स नाम का एक और वाइरस दुनिया के जिसने दुनिया के अंदर वड़ी तबाही मचाई और फिर इसी फैमिली का एक और वाइरस था मिडल इस्ट रिस्पिरिटरी सिंड्रोम मर्स के नाम से जो दो हजार बारा में बारा तेरा में आपको याद होगा कि मिडल इस्ट कंट्रीस के अंदर सौधी अरव वगरा में इस वाइरस के नतीजे में बहुत ज्यादा तबाही हुई और उससे पहले अगर हम देखें तो तारीख के अंदर स्पैनिश फ्लू के नाम से इसी खानदान का एक वाइरस हमको मिलता है जिसने उस जमाने में एक आवसत अंदाजे के मताविख आठ करोड इनसानों को इनसा अब इसी खानदान का जो सबसे लेटेस्ट वर्जन है जो नया वाइरस हम जिससे दोचार हैं वो कोविड-19 के नाम से जाना जाता है कोरोना वाइरस डिजीज-19, 19 का नाम इसलिए है क्योंकि ये डिसमबर 2019 में इसकी दरियावत हुई अब इस वाइरस का जो structure है हम यहाँ पर देख रहे हैं जो electron microscopic view के अंदर कि इसके उपर कुछ spikes हमको नज़र आ रहे हैं जो लाल कलर के spikes हैं ये दरसल वाइरस को इनसानी जिसम के जो cells हैं उसके अंदर अपना जो nucleic acid है जो वाइरस के दर्मियान में यहाँ यह जो चीज़े हम देख रहे हैं यह वाइरस का RNA है यह single standard RNA है यह वाइरस अपने आप में एक बिलकुल बेजान सी चीज़ है इसके अंदर कोई अलामाच जिंदगी की नहीं पाई जाते हैं और यह बिलकुल उसी तरह है जिस तरह से हम एक pen drive की समझ सकते हैं कि जिस तरह से pen drive के अंदर बहुत कुछ information रहती हैं लेकिन वह आप pen drive को जब तक system से या laptop से connect नहीं करते हैं वो pen drive बेजान होती हैं तो यह वाइरस भी बिलकुल उसी तरीखे से बेजान होता है लेकिन यह जो इसके उपर spikes हम को नजर आ रहे हैं जिसको spike glycoprotein यह जो spikes हैं यह जब इनसानी जिसम के cells से interact करती हैं तो फिर इसमें इनसानी जिसम के अंदर ACE inhibitors के जो spikes होते हैं उससे यह integrate कर जाता है और यह जो इसका integration है इसके बाद फिर वाइरस एक्टिव होता है और एक बार जब वाइरस एक्टिव हो जाता है तो फिर यह अपना जो RNA है यह दूसरे खलियों में transfer करता है और वहां से फिर यह virus बहुत तेजी के साथ multiply होता है तो यह बुनियादी तोर पर इस virus की शकल है और इसके जो है इनसानी जिसम के अंदर इसकी pathology है अब आए हम देखेंगे कि यह COVID-19 के symptoms क्या है यह आम तोर पर हम बहुत जादा अपने lectures वगरा में और doctors के interviews में सुनते रहे हैं कि बुखार का आना, सूखी खासी, सास लेने में body pains, सरमे दर्द, loss of taste and loss of smell के इनसान की जो सूंगने की और चखने की जो हिस है वो जो है मुतासिर होती है और vomiting और loose motions भी इस बीमारी का presentation हो सकते हैं लेकिन यहां पर सवाल यह पैदा होता है कि यह जितने भी symptoms हम देख रहे हैं, fever, dry cough, difficulty in breathing, body pains, यह सारे symptoms बहुत common हैं और जो seasonal flu होता है, जिसको आम तोर पर हम नजर अंदास कर देते हैं, उस तरह कि seasonal flu के अंदर भी यही symptoms पाए जाते हैं तो अब सवाल यह है कि हम seasonal flu को करोना से कैसे differentiate करें या इसमें फर्ख कैसे करें और इस बात का हम कैसे पता चलाएं कि कब हमको डॉक्टर से अप्रोच करना चाहिए तो यहाँ पर कुछ चीजें मैं आपके सामने लिखा हूँ कि अगर यह जो fever और cough है अगर यह तीन दिन से ज्यादा हम इसको महसूस कर रहे हैं और इसकी जो intensity है वो बढ़ती भी नजर आ रही तो फिर यह जरूरी है कि हम डॉक्टर से रुजू करें आम जो flu होता है seasonal flu आप देखते हैं कि पहले दिन बुखार आता है और थोड़ी से सर्दी होती है या खासी होती है दूसरे दिन यह बहुत ज्यादा extreme level पर जाता है और फिर तीसरे दिन से जो है यह कम होना शुरू होता है तो अगर यह कम होता चला जाए और कम होना आप इसको महसूस कर लें तो फ और इसी तरीखे से जब सांस लेने में अगर कोई तकलिफ महसूस हो तो यह भी एक खत्रे की निशानी है कि जहां पर आपको डॉक्टर से रुजू करना है इसी तरह से चेस्ट पेन और चेस्ट में प्रेशर यह भी जो है डेंजर साइन या रेक फ्लैक साइन हम कह सकते हैं और एक चीज जो इस वाइरस की बीमारी में हमको देखने में आ रही है वो डिक्रीस्ट सेंसोरियम है कि पेशेंट्स जो है वो थोड़ा सा नीम बेहोशी जैसी हालत में रहते हैं एक्जैक्ली कोमा तो हम नहीं कहेंगे लेकिन पेशेंट जागता हुआ रहता है हुशार र अगर देखें तो फिर फॉरी तोर पर पेशेंट को डॉक्टर से रुजू करवाना जरूरी होता है तो यह जो रेड़ फ्लैक साइंस मैं एक जगा इसको मेंशन कर दिया हूँ ताकि आप हजरात इसको नोट कर सकते हैं मसलान सांस लेने में तकलीफ आप देखें कि आम जो फलू होता है या सरदी खासी नजला जिसको हम कहते हैं उसमें सांस लेने में कोई तकलीफ नहीं होती आम तोर पर लेकिन सांस लेने में अगर तकलीफ हो रही हो तो यह करोना की अलामत हो सकती है इसी तरीखें से ब्लूईश डिसकलरेशन ओफ लिपस और फेस यानि चेहरे जिसम की जो exposed parts होते हैं, चहरा है और होट है, ये उदे पढ़ना शुरू हो जाते हैं या नीले पढ़ना शुरू हो जाते हैं, तो ऐसे मौखे पर भी ये जरूरी है कि डॉक्टर से consult किया जाए और फौरी तोर पर बॉड़ी के oxygen level को चेक किया जाए, कहीं ऐसा तो नहीं है कि body में oxygen level की कमी हो रही हैं, इसी तरीखे से chest pain भी एक important symptom है, जिस पर डॉक्टर से रुजू करना चाहिए, mental confusion जिसका मैं अभी आपके सामने तसकिरा कर रहा था, वो भी उस पर भी डॉक्टर से रुजू करना चाहिए, और heart beating, अगर saw से ज्यादा resting level पर, यानि आदमी बैठा ह हो और कोई काम भी ना कर रहा हो, लेकिन उसकी heart beat sauce से ज्यादा अगर चल रही है, तो वो भी एक danger sign मानी जाएगी, इसी तरीखे से systolic blood pressure, यानि जो ऊपर का blood pressure हम कहते हैं, आम जबान में इसको ऊपर का और नीचे का blood pressure कहते हैं, तो अगर ऊपर का blood pressure hundred से नीचे है, तो इसको medical terminology में hypotension कहते हैं, यह इस बात की अलामत है कि patient किसी भी वक्त shock में जा सकता है, तो ऐसे patient के लिए भी यह जरूरी है कि फ़री तो पर उसको doctor से रुजू करवाया जाए, drop in saturation, अगर आपके पास pulse oxymeter नाम का एक छोटा सा device है, जो बहुत आम सा है, हर जगा आराम से मिल जाता ह 15 सर उपैसे लेकर 2000 के बीच में उसकी खिमत है, यह आप अगर घर में रखें तो बहुत पुनासिव है, और इस पे अपने oxygen लेवल बहुत आसानी के साथ आप चेक कर सकते हैं, अगर saturation लेवल, याने oxygen लेवल में 5% की गिरावट, आप नोट करें, after minimal exertion, याने आदमी हलका फ से ज्यादा drop हो रहा है, तो यह भी एक danger sign है, फिर इसी तरीखे से अगर x-ray के अंदर जो खेंपड़ों का x-ray लिया जाता है, चेस्ट का, उसमें अगर दोनों तरफ टेंपड़ों में infiltrate हम कहते हैं, अगर वो नजर आते हैं, तो वो भी इस बात की अलामत है, यह आम सा कोई निमोनिया नहीं है, बोलकि मौजूदा सूरत हाल में इसको COVID ही consider किया जा सकता है, इसी तरीखे से बलड में जो white cells होते हैं, white cells का गिरना, white cells का कम होना, यह भी एक अलामत है, कि यह भी COVID infection में देखा जाता है, और इसी तरीखे से white cells को, white cells के जो अखसाम है, new profiles और lymphocytes, अ यह कुछ ऐसे मोटी-मोटी अलामत हैं, जिसको अगर आप जहन में रखें, तो आप इन्शालला बरवक्त डॉक्टर से रुजू कर सकते हैं, अब आईए कुछ एहम नुकात, जो है COVID-19 के सिलसले में, जिसको समझने की जरूरत है, पहली चीज़ तो हमको यह समाझना है, कि 80% जो इसके cases हैं, वो या तो asymptomatic होते हैं, जिसमें patient को कोई तकलिफ नहीं होती, किसी खिसम का कोई symptom नहीं होता, या फिर, वो mildly symptomatic होते हैं, बहुत ही हलका सा बुखार, बहुत हलकी खासी, हलका नजला, इस तरह के जो mild symptoms हैं, ऐसे patients 80% COVID में होते हैं, और ऐसे patients के लिए करना क हैं, कि इनको isolation के मुताले guidance देना होता है, कि ये अपने आपको घर पर रखें, किसी से मिलना जुलना इनको नहीं है, और ये अपने आपको घर पर रखें, कुछ हलकी फुलकी दवाईयां हैं, जिसका मैं आगे जिकर करूंगा, इंशाल्ला, तो वो दवाईयों को इनको ले इसे होते हैं, जो moderately symptomatic हम कहते हैं, कि यहां पर दर्मियानी दर्जे के symptoms इनके अंदर पाए जाते हैं, हलका फुलका बुखार और थोड़ा बहुत जो है body pains, नाक बंद हो जाना, सर में दर्द होना, और जो जिसका तसकिरा हम कर रहे थे, चकना और सुंगने की ये जो एहसा मैनेज किया जाता है, अभी जो recent guidelines, World Health Organization की तरफ से और Ministry of Health, Government of India की तरफ से आई हैं, वहां पर भी यही बात बताई जा रही हैं, कि जो mildly symptomatic cases हैं, या moderately symptomatic cases हैं, उनको घर पर रखकर मैनेज किया जाना चाहिए, ऐसे patients को परेशान होने की जुरुत नहीं हैं, उनको मारे हैबत के दवाखानों के चक्कर लगाना और hospitalization पर इसरार करना, ये सारे चीज़ें गहर जरूरी हैं, ये panic के नतीजे में ये चीज़ें पैदा होती हैं, तो लहाज़ा हमारी ये जिमेदारी है, कि हम अपने आपको खुद भी aware रखें और दूसरों को भी इस बात की त जानेब से, Doctors Association for Relief and Education की जानेब से, ऐसे patients के लिए, mildly symptomatic या moderately symptomatic patients के लिए, जिनके oxygen levels अच्छे हैं, और जिनके symptoms इतने ज्यादा severe नहीं हैं, उनको हम home management की guidelines, tele consultation के जरिए से उनको हम दे रहे हैं, वो हमारे पास अपने symptoms और अपनी कैफियत जो है, वो note करवाते हैं, और हमार doctors की team हैं, तखरीबन 40 doctors हमारे team के अंदर हैं, जो patient को उनकी कैफियत सुनकर, उनकी requirement के हिसाब से medicines prescribe करते हैं, और उनको guidance फराहम करते हैं, तो अल्ला का शुकर है कि तखरीबन दोसों के खरीब patients को हमने अभी तक घर पर manage करने का मश्वरा दिया है, और उसमें से तखरीबन patients recover भी हुए हैं, तो ये एक बहुत आज के वक्त की जरुरत है, जब के cases बाढ़ रहे हैं और हम देख रहे हैं कि hospitals के अंदर beds की availability नहीं है, hospitals के अंदर beds available भी होते हैं, तो इतने ज्यादा costly हैं, के जहां patients effort नहीं कर पा रहे हैं, तो ये अगर early level पर हम इन चीजों को समझ लें और जो necessary precautions हैं, वो अगर हम लेते रहें, तो इसमें एक बड़ी तेदाद cases की, वो severity की तरफ बढ़ने से बच जाएगी, इन्शाल्ला, अब आईए 5% cases ऐसे होते हैं, जो बहु पहम गुफ्तवों का हमारा मौदू है, वो ये 5% लोगों से मतालिख हैं, क्योंकि यही वो लोग होते हैं, जो बहुत तेजी के साथ जिनकी condition बिगड़ते जाती हैं, और देखते ही देखते जो patient बहुत अच्छा था, हलके फुलके बखार के साथ हमारे सामने present हुआ था, वो अचानक जो है, उसके सांस फूलने लगती है, उसके body के oxygen levels कम होने लगते हैं, और देखते ही देखते आदमी semi conscious और unconscious होता चला जाता है, तो ये वो 5% population है, जिसके बारे में हमको बहुत ज्यादा एहतियात करने की जरुत हैं, अब ये 5% लोगों में ज्यादा तेदाद क 65 plus, 65 को आप एक landmark मान लें, उसके उपर के लोग बहुत ज्यादा risk पर हैं, उसके अलावा ऐसे patient जिनको पहले से ही lungs की कोई बीमारी रही हो, मसलान कोई asthmatic patient है, जो आस्तमा का शिकार है, जो COPD, lungs की दूसरी एक बीमारी है, या फिर heart के patients हैं, जिनको coronary artery disease है, जिनकी narrowing है, heart में blockages हैं, या heart failure के patients हैं, जिनको वैसे ही heart की pumping कमजोर होने की वज़े से उनकी सास फूलते रहती हैं, या फिर kidney के patients हैं, kidney failure के patients बहुत ज्यादा risk पर होते हैं, और खास तोर से वो patients जिनको dialysis करवाने की नौबत रहती हैं, फ stroke की वज़े से, brain stroke की वज़े से, paralysis की वज़े से घरों पर रहते हैं, वो चल फिर नहीं सकते, एक जगा वो continuously लेटे हुए होते हैं, ऐसे patients बहुत ज्यादा risk पर पाए जाते हैं, तो ये जो 5 फिसद लोग हैं, इसमें एक बड़ी तेदाद ये patients की हैं, जो पहले से ही किसी न किसी बीमारी में मुक्तिला हों, तो अभी तक जो हमारे पास mortality के rates आ रहे हैं, वो mortality बहुत कम है, 2.8 तो 3.3% mortality हम मान के चल रहे हैं, यानि ये 2.8 से 3.3% लोग ही इस COVID से मौत का शिकार हो रहे हैं, परना एक बड़ी तेदाद जैसा कि मैं उपर अर्ष कर चुका हूँ, वो recover हो रही है, बहुत बड़ी तेदाद है, जो लोग COVID से मुतासिर भी हुए, आज अल्ला के शुकर से वो recover भी हुए हैं और बहुत सारे लोग अपने अपने कामों पर वापस भी जा चुके हैं, अब हमारी ये जिम्मेदारी है कि समाज के अंदर जो panic है, उसको panic को हमको खतम करना है, देखिए जैसा मैं starting में आपके सामने बात अर्श करा था, कि ये एक लंबे चलने वाली बीमारी, ये महीने, दो महीने, चार महीने का मसला नहीं है, बलकि ये पता नहीं, छे महीने और रहे, साल रहे, जब तक कि कोई vaccine नहीं आ जाता, या जब तक कि कोई herd immunity develop नहीं हो जाती, ये बीमारी के साथ हमको अपना गुजारा करना है, तो इसके लिए जो panic society में पैदा हुआ है, उसको हमको दूर करने की जूरत है, और आप देखिए कि इसी panic के नतीजे में, अभी हैदराबाद के अंदर ये सूरत हाल हो गई थी, कि oxygen cylinders नहीं मिल रहे थे, लोग इ अशिया हैं, मसलां, मास्क्स हैं, मास्क्स की खिलत हो गई, sanitizers जो है, शाट हो गए मार्केट में, gloves नहीं मिल रहे थे, तो ये सारी situation जो है, वो लोगों के panic की वज़े से create हो गई, और दूसरा बड़ा मसला ये है, कि इस बीमारी के साथ एक stigma भी जोड दिया जा रहा है, कि लोग COVID-19 के Pacients को बहुती गری होी नजर से देख रहे हैं, कोई उनसे खरीब आने के लिए तयार नहीं है, कोई उनसे बात करने के लिए तयार नहीं है, उनकी जो जरूरते हैं, उसको पूरा करने के लिए तयार नहीं है, अगर वो कorgeous जा रहे हैं, तो नहीं से लोग मिलने के दिन के बाद पेशन्ट जो है वो वाइरस ट्रांस्मिट करने की पॉजिशन में नहीं होता तो फिर ये जो क्वारंटाइन का पीरेड है या आइसोलेशन का पीरेड है इसके बाद इनसान बिल्कुल नॉर्मल हो जाता है तो इसके बाद भी इस तरह से सोसाइटी में किसी को अवाइट करना या उनकी जरौतों को पूरा करने से पीछे हटना उनको अपने से दूर रखना ये जो है एक स्टिगमा है जिसको दूर करना है फिर इसी की शकल यह है कि आज आप देख रहे हैं कि जो लोग कोविट से मुतासिर हो रहे हैं और किसी को अगर हास्पिटलाइ उनकी कोविट के वज़े से मौत हो जाती है तो लोग रिष्टेदार ऐसी मयतों को वापस लेने के लिए तयार नहीं है जो लोग कोविट से रिकवर हो गए उनको रिष्टेदार डिस्चारज करवा कि घर ले जाने के लिए तयार नहीं है अगर कोई किसी का इंतेखाल हो तो उनकी जनाजे में लोग शरीक करने में पीछे हट रहे हैं दफनाने के लिए कोई आगे आने तयार नहीं है तो यह जो इसका स्टिग्मा है इसको जो है हमको दूर करने की ज़र है क्योंकि साइंटिफिक रिसर्च हमारे सामने मौझूद है मेरे पास इस वह दो पेपर्स ह है और एक गौर्वर्मेंट ऑफ इंडिया के गाइडलाइन्स हैं जो डेड़ बॉडी से मुतालिख है यह दोनों रिसर्च हमको यह बताती है कि डेड़ बॉडी से वाइरस ट्रांस्मिट नहीं होता यह वाइरस जो है वो एमिट नहीं होता अलबता डेड़ बॉडी में ज से लीक कर रहा हो तो फ्लूइड्स में इस बात का इमकान है कि वाइरस हो लेकिन क्योंकि मैयत खास नहीं सकती च्छींख नहीं सकती तो लहाज़ा वहां से वाइरस के एमिट होने का सवाली पैदा नहीं होता और डेड़ एचो के गाइडलाइन्स में तो यहां तक कहा गया कि जो नॉर्मल फिउनरल का जो तरीखा है जिस मुलक में भी जहां जो कस्टम्स हैं उनके जो रिवायत हैं उसके मताबिक उनका फिउनरल होना चाहिए. उसमें कहीं जो है इस बात का भी तथकिरा नहीं है कि बॉड़ी इसको प्लास्टिक में रैप किया जाए या इस तरह से जो है उसकी सेफटी मेजर्स लिए जाएं इसका भी तथकिरा नहीं है बलके सिर्फ गाइडलाइन्स में ये बात बताई गई है कि जो बॉड़ी को हैंडल करने इंशाला फिर हम इस पर आगे भी गुफटब परेंगे फिर आप देखें कि इसी के नतीजे में जो हॉस्पिटल्स में बॉड़न ज्यादा हो गया कि बैट्स की खिलत हो गई हैदराबाद में जहां तक मुझे याद है कभी ऐसी सूरत नहीं भी थी कि पेशेंट्स को बैट् आइसीउ में बैट्स अवेलेबल नहीं है वेंटिलेटर्स अवेलेबल नहीं है आर्टिफिशल शॉटेज हो गया था सारी चीजों का और ये सारी चीजों को इससे बचाने के लिए हमारी हमारा कंसर्न यही है कि लोगों को अवेर किया जाए और जो पेशेंट्स के साथ र मेंदारी है कि हम जिस शहर में रहते हों जिस महले में जिस बस्ती में भी हम रहते हों वहां के जो आसपास लैबोरेटरी सर्विसेस अवेलेबल है जो डागनॉस्टिक सर्विसेस अवेलेबल है उसका डेटा हमारे पास रहे ताकि हम अपने खरीब में लोगों को इससे वाख हैं किसी को अगर X-ray की ज़रूरत पड़ जाए या CT scan की ज़रूरत पड़ जाए तो ये diagnostics कहां कहां available हैं ये सारी चीजें वो हैं जिसका एक data हमारे पास हमारे हर office में हमारे हर मस्जिद में जहां जहां social places हैं वहाँ पर इसका हम एक updated data हमारे पास maintain करें ताके लोगों को हम guide कर सकें और फिर when to hospitalized के patients को hospitalized कप करना है और patients की capacity के हिसाब से उनको ये guide करना जरूरी होता है कि वो किस तरह के hospital में जाए वरना अगर किसी आप गरीब patient को किसी बड़े hospital की तरफ अगर guide कर देंगे तो वहां के अखरजात को बरदाश नहीं कर सकता और वहां जाने के बाद और ज्यादा लोग परेशान हो जाते हैं तो depending on the financial condition of the patient ये जरूरी है कि उनके लिए hospitals को हम तज्वीज करें फिर ये ये भी हमारे लिए जानना जरूरी है कि ये वाइरस ट्रांसफर कैसे होता है या इसका जो transmission है वो कैसे होता है तो आम तोर पर ये एक फर्द से दूसरे फर्द को लगता है और small droplets के जरीए से जो लोगों के खासने और छीकने के नतीजे में जो droplets droplets emit होते हैं वो droplets की वज़े से ये बिमारी जो है वो फैलती है और ये जो droplets है ये बहुत ज्यादा दूर नहीं जाते वालके ये एक मीटर के अंदर ही ये गिर जाते हैं और जमीन पर गिरने के बाद फिर ये वहां damage हो जाते हैं डिस्ट्रॉय हो जाते हैं और उसकी infectivity कम हो जाती हैं इसलिए आप देखेंगे कि जो सोशल डिस्टेंसिंग या फिजिकल डिस्टेंसिंग की हम बात करते हैं जो recommend करते हैं वो इसी वज़े से है कि अगर लोग एक मीटर की दूरी बनाये रखेंगे तो अगर कोई COVID positive patient भी है और वो इतिफास से खास दे किसी समीन पर गिर जाएंगे और आप उससे महफूज रह सकेंगे और इसी तरह से यह जो droplets हैं अगर किसी बेजान चीज़ के ऊपर गिरते हैं मसला टेबल पर गिर गए चेर पर गिर गए और वहां जाके दूसरा शास उसको हाथ लगा दे और फिर वहाथ वह अपने चेहरे पर लगा ले या नाक पर लगा ले आक पर मल ले तो उसके जरीए से भी यह बिमारी ट्रांसमिट हो सकती है अब एक सवाल यह पैदा हुआ रिसेंटली एक कांट्रवर्सी यह आई कि यह एरबॉन है या नहीं है तो आप देखिए जो हमारे पास मालूमात मार्च के महीने तक मार्च के आखर तक हमारी जो जानकारी थी वो यह थी कि यह वायरस के फैलने का सिर्फ एक ही जरिया है वो ड्रापलेट्स है यह यह थोड़ा सा साइज में बड़े गो Canadian Pacific की तो यह बघृट्र्रोंडर्स जमीन पर गिर यह इसा एरब पर होना हम तसलीयम नहीं कर रह थे है जब research बड़ी तो हमको यह पता चला कि कुछ ऐसे conditions हैं कुछ ऐसे circumstances हैं खास तोर से hospitals के अंदर जिसको हम aerosol generating procedures कहते हैं बाद यह treatment modalities हैं treatment के तरीखें हैं जैसे के endotracheal intubation हो गया cardiopulmonary resuscitation हो गया patient की positioning हो गई patient का tracheostomy हो गई ऐसे कुछ procedures हैं जहां पर यह virus airborne transmit हो सकता है यह कुछ research हमारे सामने अभी बहुत ही recently इसी जुलाई के महीने से यह चीज़ें आना अभी शुरू हुई हैं तो लहाजा यह एक मुस्तखिल चलने वाली research हैं जिसमें बहुत सारी नई नई चीज़ें जो है रोज आना हमारे सामने आ रही हैं और हमको इससे updated अपने आपको रखना जरूरी है फिर आईए कि इसका prevention क्या है prevention बहुत सीधा सा है कि हम मास्क पहने जबी भी हम अपने घरों से बाहर जा रहे हैं तो वहाँ पे पब्लिक प्लेस में खुद भी मास्क लगाएं और लोगों को भी इस बात की तरफ तरफ तरगिब दे लाएं कि वो मास्क के बगएर बाहर न पानी है तो वहाँ आप अपने साथ alcohol based sanitizer रख सकते हैं अगर पानी है तो बहतर यह है कि साबुन और पानी से अपने हाथों को दोलिया करें अगर पानी नहीं है तो आप sanitizer से अपने हाथों को साफ कर लिया करें और अपने आखों में चेहरे पे मूँ पर हाथों को लगाने से परेज करें एस्पेशली जब आप बाहर हैं तो आप अपने चेहरे हाथ और नाक और आखों पर हाथों को जाने से रोके रखें फिर अगर खासी आती है तो बहुतर यह है कि इसको किसी साफ कपड़े में खासना चाहिए या टीशू पेपर पर खासना चाहिए और इसको फ़ की दूरी बनाए रखना चाहिए अब यह कुछ इन्वेस्टिकेशन्स हैं टेस्ट्स हैं जिसकी तफसिल में जाना जरूरी नहीं है यह आपकी अपने मुखामे डॉक्टर से जब आप कंसल्ट करेंगे तो आपकी कैफियत के हिसाब से आपकी सिम्टम्स के हिसाब से वह आपको यह टेस्ट करवाना चाहिए इसमें रूटीन ब्लड टेट्स भी है सीने का एक्सरे या सीटी स्कैन भी अगर डॉक्टर ज़रूरी समझेंगे तो आपको अडवाइस करेंगे और जो कोविट का स्पेसिफिक टेस्ट है वो नेजल स्वैब फॉर आर्टी पीसियार यह वाला जो आर्टी पीसियार है यह बहुत ही सेंसिटिव टेस्ट है कोविट को पहचानने के लिए इसके अलावा अभी कुछ नए रैपिड एंटिजन और रैपिड एंटिबोडी टेस्ट भी आये हैं इसकी वी तरफ से लिए इंशालला मैं कुछ आपके सामने रखने क करूंगा लेकिन मोटे तोर पर यह समझ लीजें कि इस ग्राफ के अंदर जो आप यह ब्लू लाइन देख रहे हैं यह ब्लू लाइन जो है यह नैजो फेरिंजल स्वाफ और आर्टी पीसियार है यह आप देख रहे हैं कि यह सिम्टम के शुरू होने से पहले यानि वाइर इसके इनफेट करने के फॉरण बाद जो है यह एक्ट हो जाता है और यह टेस्ट वाइरस को डिटेक्ट कर लेता है और यह जो है उस वक्त तक पॉजिटिव रहता है जब तक के पांच-छे हफ़ते जब तक के नगुजर जाएं यह पीसियार आपके वाइरस को इस्पेशली जो ब्लेट टेस्ट करवाए जा रहे हैं आईजी जी और आईजी एम यह आईजी एम जो है यह बहुत जल्दी फेड होने लगता है और यह बहुत ज्यादा स्पेसिफिक नहीं है यह एक्टिव इंफेक्शन या पैसिव इंफेक्शन में डिफरेंशेट नही है मोटे तोर पर बस यह समझ लीजे कि आटी पीसी आर टेस्ट जो है जो गवर्मेंट होस्पिटल्स के अंदर अभी करवाया जा रहा है यह बहुत इंपॉर्टेंट हैं अब आईए हम के साथ ट्रीटमेंट ऑप्शन की तरफ बढ़ेंगे कि जो हमारे ट्रीटमेंट ऑप यूज किए जाते हैं एजित्रोमाइसिन है फै्डरोक्सी क्लोरोक्वीन है जो इसकी एंटी-इंफलमेट्री प्रोपर्टीज है डॉक्सी साइक्लिन भी दी जाती है आइवर्मेक्टिन है कुछ एंटी वाईरल दवायां भी दी जाती है मसला नौसल्टमेविर है भी देखेंगे कि इसका क्या रोल है फिर oxygen supplementation ये एक बहुत ही important treatment modality है खासतोर से जो patients के अंदर oxygen की कमी होना शुरू होती है अगर बरवक्त इनको oxygen supplementation कर दी जाए तो फिर इनकी बीमारी बहुत ज्यादा आगे बढ़ने से ये बच सकते हैं anticoagulants जो blood thinners आम जबान में हम इसको कहते हैं low molecular weight parents ये भी treatment के लिए दिये जाते हैं ताके जो इसमें blood के clots बन जाते हैं और वो clots जाकर फस जाते हैं लंग में तो उससे जो है blood clots को dissolve किया जा सके हो इसके ओपर हम थोड़ा सा बाद में गुफतव करेंगे awake proning एक technique है जिसके जरीए से oxygen को बढ़ाया जा सकता है high frequency nasal oxygen ये oxygen delivery के एक तरीखा है जिसमें बहुत ही high flows के ओपर oxygen को supplement किया जाता है और इन सारी चीजों पर भी अगर patient improve होता हुआ नजर ना आए तो फिर ventilatory support वो एक आखरी option बच जाता है इसमें ये एक बहुत ही simple technique है और हर किसी को क्योंके मालूम होना चाहिए मैं इसका खास दोर से यहां पर तसकिरा कर रहा हूँ ये अवेक प्रोनिंग हम इसको कहते हैं कि patient से हम अपने पेट के बल लेटने के लिए कहते हैं इसमें इसकी scientific reasoning ये है कि जब आदमी बहुत लंबे वक्त तक अपने पीठ के बल लेटा हुआ होता है या चित्ता लेटा हुआ होता है तो उससे लंग का जो dependent portion है जो नीचले का नीचले हिस्सा होता है वो collapse होने लगता है और वहां पर कुछ secretions वगरा भी pull up होते हैं तो ये जिसको हम atelectasis कहते हैं ये atelectasis की वज़े से वो collapsed lung में oxygenation नहीं होता तो अगर position frequently change किया जाए और थोड़ी थोड़ी देर से मसला यहां जिस तरह से slide में बताया गया कि हर आदे आदे घंटे से position को change करने के नतिजे में इस बात की तवखों की जाती है कि patient का oxygenation improve होगा तो यह एक simple technique है जो आम दवाईयों के साथ बहुत ज्यादा कारामत साबित हुई है अब हम इसके अलावा क्या करते हैं कि patients के care givers के लिए कुछ guidelines हम देते हैं कि उनको क्या करना है मसलां यह कि वो triple layer mask का इस्तेमाल उनको करना है जब कभी वो patient के कमरे में दाखिल हो रहे हूँ, patient के चीज़ों के हाथ लगा रहे हो, patient के खदो रहे हो, patient के खिवत कर रहे हो, on parent को खाना सर्फ कर रहे हो, तो ऐसे में उनको mask लगा कि ये सारी चीज़ें करना है और जिस चीज़ को भी वो हाथ लगात या तो उसके फौरी बाद अपने हाथों को साबुन से और पानी से कम असकम 40 सेकंड के लिए धो लें या अगर पानी अवेलेबल नहीं है जैसा मैं इससे पहले अर्स किया था कि वो अल्कोहल बेस्ट सैनिटाइजर्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं फिर इसी तरह से हम कुछ इंस्ट्रक्शन्स हैं जो पेशन्स को भी समझाते हैं कि वो जब अपने कमरे में अगर किसी को दाखिल होता हुआ देख लें तो वो भी अपने चेहरे पर मास्क लगा लें क्योंकि मास्क के तालुख से ये बात साइन्टिफिकली थाबित हो चुकी है कि अगर पेशन्ट जो है वो भी मास्क इस्तेमाल करें और उसके रूम में दाखिल होने वाला जो उसका अटेंडेंट है वो भी अगर मास्क लगाए तो कोविट के ट्रांसफर होने के जो रिस्क है वो बहुत ज्यादा बहुत अधक कम हो जाता है तो लहाजा मास्क पेशन्ट को भी लगाना है और उनके उनके खिदमत करने वालों को भी लगाना है और फिर जब यह मास्क को या उनकी चीजों को हम फैक रहे हों तो वहाँ पर डिसिंफेक्टेंट के तौर पर सोडियम हाईपोक्लोराइट सिलूशन का इस्तेमाल करें और इस तरह की कुछ और इहतियाती तदाविर है मसलां यह कि उनको बहुत ज् फ्लूइड्स का ज्यादा इस्तेमाल करना है रेस्ट करना है अपनी ब्रीटिंग की एक्सेसाइजस करना है और खासते और चींकते वक्त कपड़ों का इस्तेमाल करना है और वो किसी और से उसको महفوظ रखना है यह कुछ एहम तदाविर हैं जो हम आम तोर पर पेशिंट्स कुछ चीजें देखेंगे जैसे जो conspiracy theories का पूरा बाजार गर्म था और हम देखते हैं कि बहुत बड़े पैमाने पर लोगों ने इसको conspiracy खरार देने की कोशिश की और WhatsApp के ओपर जो है बहुत ज्यादा fake news चली तो यह सब चीजों के पीछे बहुत बड़ी कहानी है उसकी तफ qualified doctors के जरीए से या government की website के जरीए से यह information आती है उसको हम उस पर एतिबार करें ना कि WhatsApp के ओपर जो आने वाले forwards हैं उसमें आप देखेंगे कि बहुत ज्यादा controversial और बहुत ज्यादा गलत news फैलाई गई और अभी भी वह WhatsApp के ओपर इस तरह की news हैं चल रही है फिर आप देखि किया था कि हमको अपने आपको और अपने आस पास के लोगों को अवेर करना है हमको खौफ जदा करना नहीं है अवेर करने में और लोगों को डराने और खौफ जदा करने में बहुत बड़ा फर्ख है तो अभी जो information हम यहाँ पर अभी discuss कर रहे थे यह awareness के लिए हैं तो लह कि वेंटीलेटर एक treatment है मैं एक pulmonologist होने की हैसियस से आपके सामने पूरे एतिमाद के साथ यह बात कहना चाहता हूं कि वेंटीलेटर एक treatment नहीं है वेंटीलेटर सिर्फ एक support है वेंटीलेटर नॉन लंग कंडिशन में तो बहुत अच्छा support साबित होता है लेकिन अगर हम इसको कोविट के तनाजूर में देखें कोविट के patients के उपर वेंटीलेटर का कोई बहुत अच्छा response नहीं रहा बलकि वेंटीलेटर पर जाने के बाद patients का वापस बच के आना य लेहादा वेंटीलेटर का option बिलकुल भी कोई अच्छा option नहीं है वेंटीलेटर को हर्गिज treatment option ना समझेए बलकि ये सिर्फ एक support है अब देखिए जो trials हमारे पास हुए है solidarity trials के नाम से ये कुछ medical research की चीज़ें हैं जो मैं बहुत ही आसान जबान में आपके सामने रखने की कोईश करूँगा solidarity trial जो हुआ था ये अभी चल रहा है 5500 patients पर और दुनिया के 21 मुमालिक के अंदर जहां पर मुक्तलिफ दवाईयों की efficacy के बारे में ये trial अभी चल रहा है HCQ के बारे में और जो लॉपिनाविर, रिटोनाविर जो HIV के drugs हैं HIV में इस्तिमाल होने वाले दवा करने के लिए इन दवाईयों पर अभी research चल रही है फिर solidarity 2 का जो trial है वो serological testing के लिए है जिसमें global sharing of well characterized panels of sera के जो patients की serological studies होती है कि उनके serum के अंदर antibodies और anti-antigens का जो adequate level है और plasma therapy का जो रोल है ये सारी चीज़ों को इसमें study की जाती है फिर आप देखिए कि unity studies के नाम से जो world health organization की तरफ से इसकी technical committee का focus रहा कि वो investigations के बारे में एक बहुत ही protocolized अंदाज में देखिए scientific research जो होती है वो बहुत ही protocol based होती है ये random चीज़े नहीं होती तो protocol based कौन सा investigations किस तरह के patients के लिए कब करवाना है ये बहुत ही clear guidelines थे जो WHO की तरफ से दिए गए फिर Oxford University के अंदर recovery trial अभी चल रहा है जहां पर बारा हजार से ज्यादा participants है और ये 176 मखामात पर ये trial इन लोगों ने चलाया हुआ है ये dexamethasone के नाम से जो steroid आती है वो इसका roll study कर रहे हैं सित्रोमाइसिन टॉकिलिजुमैब और जो कॉन्वलिजन प्लाजमा थेरपी है जो डोनर्स से जो ऐसे डोनर्स हैं जो कोविट से मतासिर होके recover हो जाते हैं उनके plasma को अगर patients के अंदर मुंतखिल किया जाए तो उसके क्या results है इसको study करने के लिए recovery trial में इस पर research जा रही है अब ये vaccines की बात के ये vaccines कितनी जल्दी हम expect कर सकते हैं तो बन्यादी तोर पर vaccine का जो goal है कि एक safe और effective vaccine कोविट के लिए तयार की जाए और इसमें बहुत ज्यादा extraordinary global research इस वक्षिनेशन पर जारी है मेरे पास ये 28 जुलाई के सबसे recent ड्राफ्ट है landscape है जो covid-19 के candidate vaccines का है इसमें अगर आप देखेंगे तो 25 vaccines ऐसी हैं जो अभी clinical stage में है ट्राइल की clinical phase में दाखिल हो चुकी है phase 1 में कुछ है phase 2 में है phase 3 में कुछ है phase 3 में इस वक्त कल की date की ये update है कि सिर्फ 6 vaccines हैं जो phase 3 trials में भी चल रही है और बाखी की अगर आप देखेंगे तो 139 candidate vaccines ऐसी हैं जो अभी clinical stage में नहीं आई हैं वो pre clinical stage में अभी उन पर research जा रही है फिर आप देखिए कि plasma therapy के नाम से जो एक बहुत ये बड़ी बड़े बड़े दावे किये जा रहे थे कि plasma therapy एक बहुत ही गहर मामूली treatment है चमतकारी treatment साबित हो सकता है तो ये Cochrane study मैं इस वक्त आपके सामने रख रहा हूँ ये 10 जुलाई की updated है जिसमें इन लोगों ने plasma therapy के बारे में पूरी research जो दुनिया के अंदर इस वक्त चल रही है वहां से सारी चीज़ों को gather करके तखरीबन 20 studies जिसमें एक randomized control trial है तीन non-systematic control trials है और 16 non-controlled studies है और तखरीबन 5211 patients पर जो है ना इन लोगों ने आजमा कर ये बताया और इनके conclusion में इसकी तफसिल में गए बगर इसके conclusion को अगर आप देख लेंगे तो ये authors ये conclude कर रहे हैं कि we are very uncertain whether plasma from people who have recovered from COVID-19 is an effective treatment तो यहां पर भी अभी जो latest research हमारे पास है कि plasma therapy भी अभी बिलकुल इप्तिदाई मरहले में है और ये समझना या ये कहना कि plasma therapy से बहुती गहर मामुली तर पर जो है इसके फायदे होंगे ऐसा कुछ अभी नजर नहीं आ र हम मैं बढ़ा हूँ कि जहां पर ये वाइरस इसनी तीजी के साथ फैल क्यों रहा है ये वाइरस के बहुत तीजी के साथ पैलने की बिल्ने थी तर पर वज़े है कि लोग मास्क्स का इस्तेमानिork कर रहे हैं और खास तो पर जब लोग आपस एक दूसे मुलाख़त कर रहे ह तो वहाँ पर ये देखा गया है कि लोग अपने मास्क को नीचा करके बात कर रहे हैं जो कि इसको मकसद कोई खुतम कर देने वाली चीज़ है तो लहाजा मास्क का इस्तेमाल और अपने हाथों की सफाई हैंड हाईजीन फ्रीक्वेंटली अपने हाथों को धोते रहना और ताबिर हैं जिसके ज़रीए से हम इस वाइरस ने आपके सामने रखी हैं आसपास की अपने घरवालों की रिश्टेदारों की अल्ला तला हिफाज़त फरमाए और इस वबा को जल से जल अल्ला तला दुनिया से खत्म फरमाएं जजाक अल्ला उस्सलाम और भर्मतुला ही व अगर कुछ सवालात हैं तो मैं आपके सवालात के जवाब दोगा इंशालों अब बहुत बहुत शुक्रिया जजाकर लगा अभी ये मुखा है हमारे पार्टिस्पेंट्स के लिए जैसे कई एक सवालात हैं ड़क्साब लोगों के कई अप्रिहेंशन से डर खौफ और स्ट्रेस की कईफियत भी लोगों में हैं तो हमारे मुभी सब अगर बॉक्स में कुछ सवालात आए तो वो पड़ दीजिए या जो लोग गाइस हैंट किये हैं उनको मुखादी जी इंशाला यहां पर एक सवाल आया था अभी कुछ देर पहले वो सवाल यह था कि अब्दुल्मुक्दिर साब के फासे सवाल आया था कि एदुलजा का मुखा आरा है और इस मुखे पर कहां तक सही हैं लोगों से गले मिलाना और हाथ मिलाना इस तरह से रोका गया है और हाथ मिलाना और गले मिलना इससे रोका गया है और अलमा कराम से भी मेरी सिसले में गुफ्तकू हुई है और उनका भी यह मानना है क्योंकि हम एक डिफरेंट सिचुएशन से इस वक्त गुजर रहे हैं और वबा के माहुल में इस तरह से खुद यह चीज़ें अल्ला के रसुल्स की तालिमात से भी साबित हैं कि आप मिलने से या हाथ मिलने से यह बिमारी लग सकती है तो वबाई अमरास के हुक्म के दारे में क्योंकि यह चीज़ें आती हैं लहाजा इससे इस्तिनाब करना चाहिए एक और इसी से मुतालिख सवाल की मैं वज़ाहत कर दूँ कि यह बिमारी अभी तक जानवरों में पाए न तो लहाज़ा जानवरों से ये बिमारी नहीं लग सकती लेकिन अगर खुर्बानी के मौके पर क्योंके बहुत बड़ी तेदाद में जानवरों को एक जगा से दूसरी जगा लाया जाता है गाओं से शेहरों की तरफ मुन्तखिल किया जाता है तो ये इस बात का इमकान होता ह है कि जानवरों के जिसम पर जो चरवा हैं वो अगर पॉजिटिव हो और उनके खासने और उनके छींखने के नतीजे में जो ड्रॉपलेट्स गिर जाते हैं और अगर वो हमारे हाथ हम उसको टच करते हैं और फिर वो हाथ अगर अपने चेहरे पर या अपनी आँख और ना हैं तो वहां से जिसतरा से ट्रांस्मिट हो सकते हैं उसी तरीखे से यह जानवर के जिसम पर से भी ट्रांस्मिट हो सकते हैं लेकिन जानवर से इनसान को लगना, जानवर के खासने और जानवर के छींकने से इनसान को मुंतखिल होने की कोई रिपोर्ट अभी तक हमारे पास नहीं आए जी जाकरला और एक कॉशन यह आया है कि यूटूब पर यह कुशन है जनाब अब्दूल हाजी परिल साब की तरफ से कि हाउ के इडेंटिफाई एस इसेंटमेटिक इंफेक्टेट पर्सन इसेंटमेटिक को आप पता चलाने का कोई जर्या नहीं है एस इंटमाटिक कहते ही उसको है जिसके अंदर कोई सिंटम्स नहीं है उसको पता चलाना मुम्किन नहीं है जब तक कि आप उसका आटी पीसी आट टेस्ट ना करें आप उसके कोवीट को कनफर्म नहीं कर सकते हैं लेकिन यह एक हकीकत है इस बात की पर वो बाइक से गिरा और उसकी पैर की हड़ी भी टूटी पेट पर भी मार लगा और सर को मार लगा अब हमारे लिए लिए हास्पिटल में यह कोई रीजन नहीं था कि हम उसको कोवीट सस्पेट करें क्योंकि यह तक एक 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 सिदेंट का केस था लेकिन जब यह पेशन ने ये कहा कि ठीक है इसके सर पर जो चोट है वो बहुत मामूली सी है अलबता इसकी पैर की हड़ी टूटीवी है इसको पूरी तरह से रिकवर होने दीजे एक हफते के बाद हम इसके पैर की हड़ी का ऑपरेशन करेंगे लेकिन जब ये पेशन्ट हमारे पास एक हफता रहा और जब इसके orthopedic surgeons इस patient को ले जाकर इसकी surgery करने वाले थे और उन्होंने surgery से पहले इसका COVID टेस्ट करवाया तो ये हमारे लिए बड़ी ताजुब वाली बात थी कि इसका COVID positive आ गया जबकि ये patient को कोई symptoms नहीं थे ये patient accident से हमारे पास आया था तो मेरे कहने का मकसद ये है कि asymptomatic patients भी आज COVID में एक reality है और ये patient दूसरों को positive कर सकते हैं ये भी एक अखीकत है जी जब जाकर लावाश है बहुत सारे questions आ रहे हैं जूम पर भी लोग questions पूछ रहे हैं और साथे साथ YouTube पर भी ये सिलसला जारी है हम मौका देते हैं भी मुहमद अब्दूलमुजीब साहथ साथ जो उन्होंने hand raise किया है मैं आपको unmute चर रहा हूँ आप अपनी तरफ से जो कहना चाहते हैं कहिए जजाकर लाव तो मेरा कुश्चिन ये है अलम्दूला आपने बहुत सारे बाते बताया तो ये कुश्चिन ये है कि अगर हम कोविड पेशन का कॉरिंटें पर संजो भी हो किन वी टॉक मेंटिनिंग डिस्टेंस मेंटिन करके बात कर सकते हैं एक बात दूसरी बात यह है कि आज कल वाटसाप में ज्यादा होगा है कि रोजाना हाट वाटर पी ले और उसमें अलोजी और हल्डी और इसका उसका कुछ मिक्स करके रिपीटिडली पीना और स्टीम ल अगर इसका अभी तक ट्रीटमेंट अगर मेडिसन नहीं है एक्जैक नहीं है लोग रात में भी हड्रेवर्ड आके वहां पर जैन करने की कोशिश कर रहा है कि यह सही है इसका ट्रीटमेंट लोकल में भी ले सकते हैं ज़्याद कि जदा कल्ला जो आप पहला सवाल किये थे कि जो पेशन कारंटाइन में है या आईसोलेशन में है उससे उसके डिस्टेंस मेंटेन करके बात की जा सकती है तो उसके उससे बात करना चाहिए मैं तो यह कहूंगा कि उससे मुलाखात करना चाहिए उसकी कैफियत लेना चाहिए उसके खरीब एक मीटर का जो डिस्टेंस है वो डिस्टेंस रखते हुए और मास्क का इस्तेमाल करते हुए यखिनन ऐसे पेशेंट्स की मिजाज पुरसी करना उनके खरीब जाना उनकी कैफियत जर्याफ्ट करना उनकी जरुरतों को पूरा करना ये हमारा दीनी और अखलाखी फरीजा है ये काम तो हमको करना चाहिए दूसरा सवाल आप ये पूछे हैं कि जो होम मेड रेमीडी से मुतालिख घर पर जो चीजें इस्तेमाल की जाती हैं मसला काड़ा वगरा बनाना गरम पानी का इस्तेमाल इस्टीम इनिलेशन तो यखिनां इसकी एहमियत अपनी जगा है ये इम्मिनीटी को बॉड़ी की इम्मिनीटी को खाइम रखने में और वाइरस से लड़ने में मदद करती हैं ये इसका इम्मिन बूस्टेर्स हम इसको कहते हैं जाहर है कि इसके कोई बहुत ज्यादा साइंटिफिक एविडेंस नहीं है लेकिन यखिनां इसका अपना रोल है इस्टीम इनिलेशन से बॉड़ी के जो ब्रॉंको डाइलेटेशन होता है और उसके जरिये से जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट ओपन अप होती है डाइलेट होती है तो यखिनां इस इसको प्रोमॉट करना चाहिए यह इसको मेडिसिन की साथ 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 इस्तेमाल की जा सकते है और जातों क कातीसरा सवाल था कियूंके इसका कोई स्पेसिफिक ट्रीटमेंट नहीं है पांप है często डि डिंखक़ है तो आई को और कोई कि पैक्षिसjung को हैधराबाद लाना और पर बहुत ज्यादा पैसे खर्च करना बड़े बड़े होस्पिटलों में शरीक करवाना इसका क्या जवाज है तो इस लिए में यह है कि देखिए पेशन्ट की स्टेजिंग हम करते हैं हम हेदरबास शहर के अंदर जैसा कि मैं अपने प्रेजेंटेशन में भी बात रखा था कि हम लोगों को टेलीफोन के जरीए से गाइड कर रहे हैं हमने इस पूरी बीमारी को वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गनेजेशन के और गॉर्मेंट ऑफ इंडिया के जो गाइड लाइन्स हैं उसको सामने रखकर इसकी स्टेजिंग की है गॉर्मेंट ये बताती है कि स्टेज टू स्टेज जीरो स्टेज वन और स्टेज टू तक इसका होम मैनेजमेंट पॉसिबल है लेकिन जो पेशन्ट अगर स्टेज टू से क्रास कर जाते हैं तो फिर ये जरूरी होता है कि उनको आक्सिजन भी दी जाए उनकी मॉनिटरिंग भी की जाए और उनका कंटिन्यूसली उन लेकिन वो बिल्कुल लास्ट ऑप्शन है उससे पहले भी कुछ चीज़ें हैं जो घर पे रखके हम नहीं कर सकते हैं तो लहाजा हम डेर की तरफ से भी जो आनलाइन टेली कंसल्टेशन सर्विस दे रहे हैं वहां पर हम स्टेज जीरो स्टेज वन और स्टेज टू के पेश आपके ऑक्सिजन लेवल डाउन हो रही है बीपी गिर रहा है तो यह वह स्टेज है जहां पर आपको हॉस्पिटलाइज होना है तो लहाजा अब हॉस्पिटलाइजेशन के क्या आप्शन होंगे यह तो हर फर्द को मुखामी सते पर डिसाइड करना होगा मसले अगर आपक गॉर्मेंट डॉक्टर्स हैं उनसे राप्ते में रहिए उनसे यह पूछ लिजे कि उनके पास क्या क्या फेसिलिटी अवेलेबल है डियमेचो को अप्रोच करना अजला में बहुत आसान रहता है मैं अजला में रहा हूँ वहाँ पर मैं काम किया हूँ शहरों में यह निज तर रहनुमाई करेंगे तो लहाजा अगर आप उनसे राप्ते में हैं और वो कहते हैं कि आप अपने पेशन्ट को यहां लेके आईए तो हैदराबाद लाने की कोई ऐसी खास वज़ा नहीं है क्योंकि ट्रीटमेंट की जा तक आपने सवाल किया है तो ट्रीटमेंट वही ह जो हर जगा अविलेबल है सिवाए चंद एक ऐसे इंजेक्शन्स हैं जो अभी बिल्कुल रिसर्च के मरहले में हैं इसका कोई ऐसा बहुत ज्यादा अभी तक साबित नहीं हुआ है तो पेशन्ट ऐसे भी मैं जानता हूं जो अजला में रहकर जिन्होंने अपना ट्रीटम जी जजाक अल्ला अभी हम और एक मौका देंगे जन्होंने हैंड्रेस किया है इफ्टखात मुहम्मद को हमने मौका दे रहे हैं जी मैं उनको अन्मूट कर रहा हूं इफ्टखात मुहम्मद जी ठीक है यहां पर अरे सब्सक्राइब जी बताइगे इफ्टखात मुहम्मद जी डाक साब मेरे घर में आ लड़ी जो सो मेरे को प्रदर की जो सो कोविट से डेथ होई रिसेंटली तो फार देज कोले और उनके मिसेज भी कोविड नेगेटिव लेकिन उनको भी वन वीक हास्पिलाइज होके रिकवर होके घर को आये हैं तो उनको और कितने दिन हम आईसोलेशन में रखना है यह थोड़ा आप बता देंगे तो बहतर रहता हूं उनका कोविड टेस्ट नेगेटिव हैं जी औ और सिम्टम्स नहीं है उनको कोई ने पहले तो था फीवर था खांसी थी वो पूरे हास्पिलाइज होने के बाद एक वन वीक में कवर होए हैं तिर अभी हास्पिल से आके भी तकरीबन टुवेल डेस हो गया भी घर पर जी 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 अबी तो उनके सिम्टम्स पहली मरतबा नोट किये गए थे उस दिन से लेकर चौदा दिन यह आम तोर पर गवर्मेंट की गाइड लाइंज हैं अभी तो डिस्टेंस मैंटेन करने की जरुत है या नहीं है चौदा दिन के बाद इसकी जरुत नहीं है अगर वह बिल्कुल सिम्टम्स फ्री हैं और उनका कोवेल का इस भी नेगेटिव आया था तो दो हफतों के बाद करने की जरुत है और मेरे को ब्रदर को भी मैं जो इस वो डेड़ बाड़ी काउन को फुसल वगारा करके तद्वीन किया था लेकिन किट पे ना हुआ था लेकिन हमको कुछ अगर ऐसे सिंटम्स आएंगे का ऐसा कुछ पुछ लेना है प्रिकॉशन के तौर पर जो होम रेविडी का हम किछले सवाल में तसकिरा करें थे वह आप इस्तेमाल कर सकते हैं गरम पानी है काड़ा है और उसके साथ साथ मुल्टि वाइटमिन हैं वाइटमिन सी वाइटमिन डी जिंक सप्लिमेंटेशन ये कुछ चीज जी डाट सब्सक्राइब करती है ये एक सवाल का जवाब में दिया हूं कि दो रिपोर्ट्स हमारे पास है और गवर्मेंट आफ इंडिया की मिनिस्टी आफ फहल्थ की रिपोर भी है जिसमें ये बताया इगया है कि डेड बॉडी से वाइरस एमिट नहीं होता रोजानी बॉड़त कुछ उस्तम को बन्यादी तोर पर मतासिर करता है जैसे ही पेशन century Briton के चिशिकने और खासने का इमकान नहीं रहता तो लेहादा यह बॉडी से वाइरस रेस्पिरेटरी सिस्टम से अलबता बॉडी के फ्लूइट्स के अंदर यह वाइरस क्योंकि पाया गया है तो जो बॉडी सूजन की वज़े से या बॉडी में पानी भर जाने से सूच जाती है एडिमा जिसको हम कहते ह हैं और फिर उससे पानी रसने लगता है सीपेज ऑफ बॉडी फ्लूइट्स हम कहते हैं अगर ऐसा कोई मामला है तो जो बॉडी को मैयत को हाथ लगा रहे हों घुसल दे रहे हों वह अपने हाथों को अच्छी तरह से दोलें मास्क का और पीपी गीट का इस्तेमाल करें तो घर में कोई सिंटम्स नहीं हैं अगर घर के दो लोग है चार छे लोग है कोई सिंटम्स नहीं है लेकिन चूंके खरीब में जो है कोई कोई का पेशिंट है रिश्टदारों में किसी का इंतिकाल हुआ है या कोई ख़बर सुने है उसमें जिसे लोग बहशत डर खौफ का श कुछ और मेडिसिन भी ले रही है कहां तक से इस से आगे बढ़कर आप देखेंगे हैदरबाश शहर के अंदर तो नौबत यह है कि लोग डिप्रेशन का शिकार है और इस दर्जे तक वो डिप्रेश हो चुके हैं कि उनको साइकाट्रिक सपोर्ट दी जा रही है साइकाट्र आप लोग अजला में भी अगर कोई से इस्तिफादा करना चाह रहे हैं किसी को जरूरत है तो इस्तेमाल कर सकते हैं तो यहां तक लोगों के अंदर खौफ बैठा हुआ है और लोग डरे हुए हैं डिप्रेशन और एंग्जाइटी में इस हद तक मुक्तिला है कि उनको ट् आफ क्योंकि आप देखिए किस तरह के जो वीडियो और मेसेजस वाटस अप पर इक्तिदा में हम देख रहे थे कोई यह कह रहे हैं कि हास्पिटल्स मत जाएए वहां पर डॉक्टर्स इंजेक्शन दे के पिशेंट्स को मार रहे हैं तो इस तरह की बाते हैं अगर यह है कि लोगों की जो मिस इंफॉर्मेशन है उसको करेक्ट इंफॉर्मेशन से तबदील कर दिया जाए लोगों की सही रहनुमाई की जाए जो चीज जिस तरह की है उस तरह से उनके सामने पेश की जाए ना तो उसको बढ़ा चड़ा कर लोगों को खौफ में मुबतला हो हो जा रहे हैं तो यह दोनों रवयों के दरमियान का रवया हमको इख्तियार करना है और इसी को पुब्लिक में प्रोमोट करना है जी अगर यह किसी भी चीज पर पढ़ जाएं नाट उनली करन्सी नोट्स बल्कि किसी भी चीज पर किसी भी बेजान चीज़ पर कुरसी पर यह हो सकते हैं टेबल पर हो सकते हैं आप जिन दर्वाजे खोलते हैं दर्वाजें के हैंडल नॉप्स पर यह चीज़ें हो सकती हैं कहीं भी यह चीज़ हो सकती है तो इसलिए यह बात बताई जा रही कि आप कोई भी चीज़ को अगर हाथ लगाएं तो हाथ धो लिया करें अगर पानी और साबुन अवेलेबल ना हो तो इसको सैनिटा होने के बाद पिर दुबारा होने के चांसिस हैं यह यह बहुत ही रीसेंट रिसर्च हमारे पास आई है अभी कुछ ऐसी इतलात आ रही है कि करोना से पूरे तौर पर सहतियाब होने के बाद दो महीने के बाद दुबारा एक पैशन फिर इस से मतासिर हो गया वह पॉजिट तरह से गलत जो है करोना मान ली गई थी या अब की जो रिपोर्ट्स हैं वो गलत हैं क्योंकि आम तोर पर होना यह नहीं चाहिए कि एक मरतबा अगर बादी का इम्यून सिस्टम उसको रिकरगनाईज कर ले तो दुबारा बादी के अंदर इस तरह की खुवत मुदाफियत पैदा हो जाती है कि वो बीमारी दुबारा नहीं होना चाहिए लेकिन ऐसी कुछ इतलात अभी आ रही हैं इस पे मजीद रिसर्च होना बागी है अभी खादम मसीव दिन साहब से खाहिश की जाती है कि वो अपना सवाल रखें उनको अद्मीट क्या गया है असलावालीकूम वहती इन्फामेट्यू आपने प्रोग्राम दिया अल्ला आपके इल्म और अक्वाल में और तरखी दे सिर्फ छोटा सा सवाल है कि ये जो नेजल स्वाब टेस्ट जो है वो क्या तकलीवदा है ये बहुत ज्यादा तकलीवदा नहीं है बलके नाक से एक स्वाब होता है जिस पर इसके आखरी सिरें पर कॉटन लगावा होता है वो नाक से दाखिल करके हलक के आखरी हिस्से तक तारख हम कहते हैं वो तारख को टच करके वहाँ थोड़ा सा इसको रोटेट किया जाता है ये टेस्ट मैं खुद अपना टेस्ट कराया हूँ तो बहुत ज्यादा कोई तकलीव देट टेस्ट नहीं है इसको बहुत आसानी के साथ करवाया सकते हैं शुक्रिया जी शुक्रिया मुहमद नसरीन की तरफ से एक क्वेशन आया था उन्होंने लिखा है अगर हो सकता है व जी ठीक है मैं ही कह देता हूँ उन्हों लिखा है कि मुझे पिछले वन वीक में थोड़ा सा बॉड़ी पेंस और हैटेक तर्फ में रहा था लेकिन टैबलेट्स के पुझे अब कोई भी टेस्ट और समिल हरकीज मालूम नहीं हो रहा है मुझे अब आईसा क्यों हो रहा है और उनका यह तवाल है अभी कोई उनको टेस्ट और कोई स्मेल उनको अभी नहीं आ रही है उनकी तविए तो ठीक हो गई है कुछ धूर सम्टी बुखार था लेकिन अभी वो परेशान है अगर सिर्फ टेस्ट और समयल का मसला है तो यह आप समझ लेज़े कि 220 तक इसमें आप पूछ तरह की सिंब्टमस रहें अएख्ट अश्टा इंशाब्लाइगे यह सिंब्टम सेलोंगे तो सफ इसमेल और टेस्ट का मसला है और सांस लेने में कोई नहीं है खांसी नहीं यह बखार नहीं सिर में डर्द नहीं तो आपको घ्रन लाइन की ज़रुत नहीं अभी मुहमद रियाजत्दीन साथ से खाईश है मुहमद रियाजत्दीन साथ अलेक्व रही समय वर्पादू डार्ट साथ ये आम तर पे बाज लोग ये कह रहें कि हवा में भी ये वाइरस रहता क्या ये बात सही है और दूसरा चोटा सवाल ये है कि थर्ड ग्रेट के थर्ड मरहले के जो पेशन्ट्स हैं कोविट के क्या डेर की तरफ से अगर मुस्ताफ हैं तो कोई उनके लिए सिस्टम है जदा के जी तो आपका जो पहला सवाल है ये बीमारी एरबॉर्न है या नहीं ह तो इससलिए मैं मैं अपने स्लाइट्स में एक स्लाइट पे इसका तथकेरा करा हूँ कि हमारी जो मालूमात थी जो रिसर्च मार्च के आखिर आखिर तक हमारे पास रिसर्च अवेलिबल थी उसमें ये बात बताए जा रही थी कि ये एरबॉर्न नहीं है और ये सिर्फ ड दस माइक्रो मेटर के साइस के होते हैं उससे ज्यादा साइस के जो डॉप्रेट्स होते हैं वो जमीन पर गिर जाते हैं लहाज़ा ये एरबॉर्न नहीं है लेकिन अभी जुलाई में कुछ ऐसे रिपोर्ट्स आने लगी हैं कि जहां पर ये बताया जा रहा है कि ये बॉन ड्रिलिंग है या ट्रेक्योस्टोमी है या सीपी आर है या इंट्यूबेशन है ऐसी कुछ प्रॉसेस किये जाते हैं जहां पर इस बात का इमकान है कि ये वाइरस हवा में हॉस्पिटल के माहौल में ये हवा में बहुत देड़ तक रह सकता है और वहां पर इमकान य है ऐसा नहीं है कि ये हवा में और फिजा में फैला हुआ है ऐसा नहीं है और बिलफर्ज मान लिजे मैं एक स्टेप और आगे बढ़के आपसे अर्श करना चाहरा हूं कि अगर कल के दिन मान लिजे कि ये बालूमात हमारे सामने आती हैं कि ये एरबॉन है तब भी कोई अल तदाविर हैं जो कल के दिन अगर खुदा ना खास्ता ये बात एलान कर दी जाती है कि ये एरबॉन है तब भी इसकी एहतियाती तदाविर यही रहेंगी दूसरा आपका जो सवाल था कि स्टेज ट्री से मुतालेंग गवर्मेंट की ये बहुत ही किलियर गाइड लाइंस हैं कि अगर स्टेज ट्री स्टेज कहते कि सको हैं इसको पेशन को सास लेने में बहुस ज्यादा दुश्वारी हो उसका बीपी गिरना शुरू हो जाए जि जरूरत हो तो यह वो stage होता है stage 3 का जहां पे हम घर पर patient को manage नहीं कर सकते हैं इसके लिए लाजमी है कि patient को hospitalized किया जाए क्योंकि वो सारी चीज़ें वो set up वो oxygen वो facilities वो monitoring हम घर पे उसका arrangement नहीं कर सकते हैं तो लहाजा अब stage 3 में जरूरी है कि patient को hospitalized किया जाए लेकिन इसके बहुत ज्यादा दूसरी बीमारियों में पहले से घिरा हुआ है किसी की उमर है 75 साल 80 साल अब वो hospital जाना नहीं चाहते हैं ऐसे भी कुछ हमारे सामने cases आये हैं और यखिनां ये बात बिलकुल सही है कि age के बाद एक और जो आज के दौर में अगर आप सर्च करेंगे तो एक आउसत इंडियन की जो average life span है वो 69 years है 69 years एक average हिंदुस्तानी की जिंदगी है अब हम डॉक्टर्स की हैसिएस से ये देखते हैं कि patient की age कितनी ज्यादा है और उसके साथ साथ उसको पहले से ही कितनी बीमारिया है तो ये ये दो में ऐसे क्राइटीरिया हैं जिसको हम इस्तेमाल करते हुए ये फैसला लेते हैं कि patient को आया hospital मुंतखिल किया जाए या घरी पर मैनेज किया जाए अब बाज patient के रिष्टेदार हमसे ये खायश करते हैं कि डार साथ patient की age बहुत ज्यादा है ये तीन-चार साल से बिस्तर पर है फालिच का attack हुआ था इनको दम्मे की भी शिकायत है इनका बी-पी भी है इस ट्रोप भी हुआ था इस तरह कि अगर बहुत सारी चीजे हैं हम hospital पर भी जो है उनको लगाने की इजाज़त दे रहे हैं और वो हमसे phone पर राप्ते में रहते हैं और वख़े-वख़े से हमारे doctors की जो team है उनको call करती रहती हैं उनसे touch में रहते हुए हम उनको वख़े-वख़े से guidelines देते हैं तो ये ऐसी कुछ इस्तिशनाई सूरते हैं जह शुक्रिया यूटूब पर अखीला पातिमा की तरफ से ये question आया है कि अगर हम positive लोग के positive person के पास से अगर हम कोई बकरा लेते हैं या पिर हम जानवर लेते हैं तो इस सिलसले में अगर हम उसको जुबा करते हैं तो फिर क्या इस सिलसले में बीमारी पहलने के chances हैं कि आपके आवाज साफ नहीं आई मुबिन सब्सक्राइब आप सवाल दोबारा दो रहेंगे जी जी सवाल मेरा ये है कि अगर positive कुविट positive मरीज के पास से अगर हम जानवर लेते हैं तो क्या इससे बीमारी पहलने के chances हैं जी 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 मैं ये सवाल भी इसका जवाब दे चुका हूँ कि जानवर से इनसान को मर्स के मुंतखिल होने की अभी तक कोई इतिलात नहीं है ऐसी कोई रिपोर्ट नहीं आई कि बीमार जानवर से ये बीमारी मुंतखिल होती हो लेकिन इस बात का इमकान है कि जानवर के जिसम पर उसके जो जानवर फरुख्ट करने वाले हैं जो चरवा हैं जो लाकर इसको फरुख्ँ करते हैं अगर वो positive हैं और वो खासते और छीखते हैं और उनके हाथों पर अगर वाइरस है और वो हाथों पर का वाइरस जानवर के जिसम पर मुंतखिल कर देते हैं उसकी खाल पर वो वाइरस लग जाता है और उस जानवर को अगर हम अपने हाथ से छूते हैं और फिर वो हाथ अगर अगर हम अपने चेहरे या आग पर लगा लेते हैं तो इस तरह से वाइरस ट्रांसफर हो सकता है लेकिन जानवर के खासने छीखने से इंसान को लगने की कोई इतिलात अभी तक हमारे पास नहीं है यह बिल्कुल उसी तरह से जिस तरह से वाइरस किसी टेबल पर पाया जा सकता है चेर पर किसी दर्वाजे के हैंडेल पर गाड़ी पर बाइक पर स्कूटर पर कहीं भी पाया जा सकता है अधिया हम रफ्यूज दमा साहब को यह अन्मूट करते हैं वह अपना कुशन रख सकते हैं रफ्यूज दमा साहब को अभी आप एक सवाल की जवाब में बता रहे थे कि पॉजिटिव पेशेंट्स के खरीब भी हम जा सकते हैं जैनि कोविट पॉजिटिव जिसका है विटाउट एनी पेपी केट वगएरा के हम डिस्टेंस रखके उन से मलाखात कर सकते हैं यह सही है जी जी बिलकुल पॉजिटिव पेशेंट्स के खरीब अगर आप जा रहे हैं तो एक मेटर का फासला रखना है और मास्क का इस्तेमाल करना है पीपीई किट्स जरूरी नह हैं कि यह सिर्फ और सिर्फ हास्पिटल कंडिशन्स में डॉक्टर्स के लिए और पैरामेडिक्स के लिए यह पीपी किट्स हैं या पिर उन लोगों के लिए हैं जो मैयतों को घुसल दे रहे हैं जहां से वाइरस के लगने का अंदिशा हैं लेकिन पेशेंट्स के खरीब जाने में कोविट पॉजिशन्स के खरीब यगर आप जा रहे हैं तो एहतियात वही है कि आपको मास्क लगाना है एक मीटर की दूरी बनाए रखना है अगर आप कोविट पॉजिट्ट्व पेशन्स की किसी चीज़ को हाथ लगा रहे हों उनके उनके खिदमत कर रहे हों मस अब हमें पॉज आइसे पेशन्स हैं जनको यहां पर पॉजिट्व किया है गया टेस्ट पॉजिट्व पॉजिट्व रिकोट दिये होगे और पहां पर जो है बोरी टेस्ट कर गया वोग्त लिगेट्व रिकोट दीए यह इंगक्ज्छ चीजों सका इंदर verbिорि है किए श की कोशिश की जा रही है जो टेस्ट के जो किट्स अब्तिदा में आए थे वो बाद में इंप्रूफ होते गए और अभी जो किट्स अवेलेबल हैं वो निजबतां ज्यादा अच्छे क्वालिटी के किट्स अभी अवेलेबल हैं तो इस बात का भी इमकान है कि पहले जो हो सकती है इसके नतीजे में ये गलत तोर पर जो है पॉजिटिव आ गया था तो इसमें बहुत सारे चीजों का इमकान है और फिर डॉक्टर्स की तरफ से या टेस्टिंग में ये हुआ कि क्योंकि बहुत बड़ी तेदाद में ये टेस्टिंग का प्रासेस स्टार्ट और इसके लिए जो पूरी मशिनरी थी जो पूरा सिस्टम था वो तैयार नहीं था और इतने बड़े पैमाने पर टेस्ट को इसके रिपोर्ट को हैंडल करने में एक बहुत बड़ी दुश्वारी पेश आई तो वो चीजों को सेटल होने में बहुत ज्यादा वक्त लगया तो इसमें आप दोनों तरह से यह कह सकते हैं कि टेस्टिंग में भी गलती हो सकती हैं और इसमें इंसानी गलती का भी सुदूर मुंकिन है जी मैं दो तिन पुश्शन्स चोटे चोटे हैं मैं आप से जनरली पुश लूँगा एक साथ पुश लूँगा इसमें यह है सफुरा महविस साहबा की तरफ से यह क्रोशन है कि कैन वी यूज एजित्रोमसिन टाइबलेट जस्टो इस्टेप अवे फिंग एफिक्टेट फ्रम करोना और दूसरा यह है कि मास्क कुन सा यूज़ करना ताई है क्योंकि 95 मास्क यह तमाम चीज़ें जब दू हच्चा औ दो फाइदें एक तो एजित्रोमासिन का एंटिवाटिक के तौर पर इस्तिमाल किया जाता है जिसका एटिपिकल बैक्टीरिया के थै। दूसरा एजित्रोमाइसिन का रोल एंटी इंफलमेटरी है कि जो सूजन होती है उसको सूजन के कम करने में भी एजित्रोमाइसिन का रोल है तो आम तोर पर हलके फुलके सिम्टम्स में बेहतर यह है कि as a general रोल मैं यह कह रहा हूँ कि किसी भी मिमारी के लिए हो कि एंटी बैटिक्स का इस्तेमाल कम से कम किया जाना चाहिए और बगए डॉक्टर के मश्वेरे से over the counter किसी medical शॉप से एंटी बैक्स इस्तेमाल करने का जो आम रुजान हमारे पास पाया जाता है बहुत सारे इसको प्रोमोट नहीं करना चाहिए इसको बिलकुल इस्तेमाल नहीं करना चाहिए एक बहुत ही खतरनाक दवाई है जिसको बगए डॉक्टर के मश्विरे से और पूरी एहतियात के बाद ही इस्तेमाल करना चाहिए और इसका मुकमल कोर्स करना चाहिए कुछ एंटिबाटिक के मश्यूरे से और अधूरा कोर्स करने के नतीजे में फाइदे से ज्यादा नुखसान होता है तो ओवर दा काउंटर जो मेडिकेशन्स लिए जाते हैं आप बुखार की सर्दी की कोई और टैबलेट ले सकते हैं लेकिन एंटीबाइटिक्स के बारे में खास तर पर इस्तिय यह सारी चीजे डॉक्टर्स के लिए ऐसे हस्पिटल के लिए रिस्क होते हैं तो यह का itself वर दूसरे जो रिस्प्रियों मास्क है और एफ फ्पीट्र से सरे जो वार यह सारे औरे इन्ट्रेंटी जोगेशन्स हैं यह यह में यहें कहते हैं healthcare providers लेकिन आम लोगों के लिए N95 mask respirators इनकी कोई जरुष नहीं है guidelines बहुत clearly बताया गया है कि simple medical mask triple layered mask जो आम तोर पर मिलता है वो काफी है और अगर कोई वो भी ना ले सके तो cloth mask भी काफी है अगर कोई आम खरीदारी के लिए market जा रहे हों बाहर निकल रहे हों तो cloth mask भी काफी है लेकिन अगर आप मान लिजे किसी covid patient की खिदमत में लगे हुए हैं घर में तो बहतर यह है कि आप triple layered medical mask इस्तेमाल करें जो green color का आम तोर पर elastic band वाला mask जो हम इस्तेमाल करते हैं वो mask भी काफी है जी जजाकर ला बहुत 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 तमाम नाजरीन का और फिर तमाम अफराद का जुन्हों ने questions किया मैं यहां पर यह बात बता दूँ कि दमाते इसला मेहिन और फिर उसके सिस्टर्स ऑर्गिनेजर्जम की तरफ से एक हेल्प लाइन नंबर जिया गया है डॉक्टर्स आइट्वा सर्विस में आप नंबर नोट करने बहुत सारे 17677-247 जजा कर लाँ बहुत-बहुत बहुत आट की कारवाई साजिख साम बढ़ाई जजा कर लिए अलहम्द लिल्ला नौतरम हजरात सामाइन एक राम बड़ी खुशी की बात है कि अलहमद्दिल्ला काफी बड़ी तेदाद में पार्टिस्पेंट्स हमारे इस प्रोग्राम में शरीक रहें और काफी एक्ट्यू सेशन हमारा अलहमद्दिल्ला रहा है डार्ट्साफ प्रोग्राम में लोगों को बड़ी तहूलत मिली है और नतीजेतन लोग जो है सवालात भी बड़े एक्ट्यू और डैनमिक काफ़स के सवालात लोगों किया है उमीद है कि हमारे पार्टिस्मेंट्स को इस सेशन से फायदा हुआ होगा मैं ये बात आपको बता दूँ जमात इसलामी हिंद के पास एक डिपार्ट्मेंट है जिसका नाम है उम्मत का तहफुज और तरकी ये डिपार्ट्मेंट इस बात की कोशिश करता है कि लोगों की सेशन और तालीम के इतिबार से तालीम के मैदान में भी आगे बढ़ाने की कोशिश की जाए दोस्तों चुंके सहेता इंदुस्ता माउमत के तहफुज और तरकी का एक एहम जो है विंग है इसलिए हमने मुनासिब संजा के कोविट के हवाले से ये सेशन बिल्कु बिल्कु बिल्कुस अजला के रुफचा के लिए और देहात और खर्यों के रुफचा भी इसमें अल इस सेशन की सदारत करने वाली शख्सियत मुनतरम जनाब हमिद मुनत्तान सहाब अमीर इल्कु जमात इसलाम हिंद। अल्कित लंगाना को दावत देता हूं कि वो सदारती खिताब फर्माएं और मैं अमीर इल्का को ये बात बताओं लगभग जो रुफचा इस वक्त सेशन में ही वो बहुत हद तक तहरीकी रुफचा है और कुछ दीगर अहबाब भी हैं इनको मुकातिक करते हुए अमीर इ अधिर वामी खिताब फर्माएं बिस्म ल्लाहि रुह्मान रुहीम नहमदु हुनसल्य अला रसूलिहिलकरीम वाला आलिही वास्हाबही अज्माएन अल्लाहमा आफिनी फी बजनी आल्लाहमा आफिनी वी सम्नी यल्लाहमा आफिनी वी बस्री ला इलाह इलाए अंन्त मुहतरम जनाब सादिक एम्ह सहाब सेक्रेटरी हलका शोब एम्मत का ताहफ़ और तरक्री डाक्टर महम्मद आतिफ इस्माइल सहाब और रुफगा एकराम हजरात एकरामी भाईयो बेहनों ये प्रोग्राम मेरा तो ख्याल था कि मैं नो बजे के वक्त में इस प्रोग्राम में शामिल हो जाओं लेकिन मैं ने अब्तिदा में साथ बचकर पच्चीस मिनट को मैं इसमें जैन हुआ और जैसे ही डाक्टर साब लेक्चर शुरू किये तो फिर मैं अपना वो इरादा बदल कर मैं और घर में सब लोग बैठकर ये लेक्चर और पावर पैंट प्रेजेंटेशन के साथ में हमने इसको सुना है और यकिनन बहुत से लोगों को इसे फाइदा हुआ होगा और ये लेक्चर और इस तरह के लेक्चर्स की सीरीज जमात इसलामी हिंग और फिर डेर के तावन से डाक्टर्स असोसेशन फर रिलीफ और एजुकेशन के नाम से जो जमात की डाक्टर्स की आर्किनाजेशन हैं उसकी जानिब से शवर वेदारी के इस तरह के लेक्चर्स बहुत पहले से हैदरवाद में हो रहे हैं और ये आज स्टेट लेवल का प्रोग्राम मनकित किया गया मैं आल्ला ताला से दुआ करता हूं कि आल्ला अजर अजिम अताफ फरमाए दोस्तों आपने सुना और मैंने भी सुना कि एक इस तरह की महलिक वबा है दुनिया में इस तरह की वबाएं आती रही हैं इस तरह वबा का आना ये पहली दफ़ा नहीं है नभी स्लिल्ला अल्यों के जमाने में भी वबा आई खुल्फा राशिदीन के जमाने में भी वबा आई इसलिए नभी स्लिल्ला अल्यों ने जब कभी वबा फैलती तो वबा के सलसले में आपका ये बहुत मुसर और बहुत आम सब तक पहुँच गया है ये रिशाद वो ये है कि आदमी अपनी जगा न छोड़े है वबा जिस जगे आई है वहां कोई वहां से मुन्तकिल ना हो और उस वबा की जगा पर कोई न जाए ये वसूली हिदाया नबी सलल्लाहु लिए सल्म की थी हज़रत अमर रजियल्लाहु दालान के जमाने में जब वबा आई तो आप ने और आपके कवर्नर ने बाकाइदा लोगों से कहा कि तुम पहाड़ों में चले जाओ जंग्लों में चले जाओ और वो पहले खुद निकल गए और सब लोग जंग्लों के अंदर पहाड़ों के अंदर चले गए शेहरों को छोड़ दिया उन्होंने गाउं को छोड़ दिया और जब वबा खाबों में आई तो तब वो फिर शेहर मुन्तकिल हुए अपने अपने घरों को यह वबा इस तेजी के साथ फैलने की अहम तरीन वजह जो तेज रफ़तार ट्रांस्पोर्टेशन सिस्टम इस वक्त है और सारी दुनिया में इस वबा को फैलाने में एर सर्विस ने बड़ा रोल अदा किया और आप अगर तद्जिया करकर देखें तो वो शहर जहां पर इंटरनेशनल एरपोर्ट्स पाये जाते हैं वहीं पर यह वबा बहुत ज्यादा है और जो दूर दरास के मकामात हैं वहाँ पर निजबतन कब हैं अब इस फक्त तलंगाने में अजला के अंदर भी यह वबा पैल रही है तो इसकी अहम वजह हैदराबास से लोग मुन्तखिल हो रहे हैं हैं खायदराबास से लोग अपने अपने मुकामात पर जा रहे हैं या वो हैदराबास में वबा से बचने के लिए वो अजला में मकीम हैं और ये यहां से वबा को ले जा रहे हैं, कैरी कर रहे हैं, इस वज़े से ये वबा फैल रही है, इस तरह की वबा गुजिश्टा सदी के बिलकुल इप्तिदा में 1918 से 1922 तक जब फस्ट वर्ल्ड वार हो रही थी, तो स्वीडिश फ्लू आया था, उसकी किताबे मौजूद हैं, यह कोई कहानी नहीं है, और उसके प्रूफ भी मौजूद हैं, कि सिर्फ और सिर्फ हिंदुस्तान में एक करोड़ तीस लाक लोग में अजल बने हैं, खतम हो गए हैं। कोई दिल्चस्पी रखते हैं डेमोग्राफी के अंदर, डेमोग्राफी एक अहम सब्जेक्ट है, आबादियात, तो आबादियात के अंदर ही सिंसेज भी, मर्दुम शुमारी भी आबादियात का हिस्सा है। तो मर्दुम शुमारी का आगाज हमारे मुल्क में 1901 से हुआ। 1901 से 1911, फिर 1911 से 1921, 1911 से 1921 के दर्मियान में आप इंडिया का संसस देखें। तो आपको मालुम होगा कि पॉपलेशन बढ़ने के बजाए, 1911 और 1921 के दर्मियान में पॉपलेशन डिक्रीज है। पॉपलेशन कम हुआ है। हलांके अगर ग्रोथ रेट दो परसेंट भी अगर लगाया जाए, तो बढ़ना चाहिए आबादी। लेकिन आबादी में इजाफा नहीं हुआ, घड़ गई आबादी। क्यों? पीजे, उसके भाई, उसकी वालदा, सब उसके शिकार हुए है। तो इसके इलाज के जो तरीके हैं वो तो डाक्टर सहाब ने बहुत खोल कर हमें वजाहत के साथ हमारे सामने रखा। लेकिन इसका बचाओ का एक ही तरीखा है, वो है इहतियात। इहतियात के इलावा और कोई इलाज है ने। और देखने में ये आया है, कि जितनी बद इहतियाती मुसल्मानों में पाई जाती है। मुसल्म महलों में पाई जाती है, अतनी बद इहतियाती आपको गहर मुसल्म आबादियों के अंदर महलों के अंदर देखने में नहीं आती है। अभी भी इन हालात के अंदर भी शादियां हो रही हैं बर्दे के तकारिब हो रही हैं इन हालात के अंदर भी रसम हो रहे हैं मय्यतों मे लोग जा रहे हैं जाहर है के मईयत में जाना एक समाजी ज़रूरत है एक गम का वक्त है जाना जरूरी है लेकिन जितने केसिस देखने में आये और सनने में आये तज्जία अगर करकड देखें आप तो फलाँ सहब की मईयत हो गयी थी और ये लोग गए black और जिसके नतीजे में वो भी बीमार हो गए हमारे एक दोस्त हैं अब्दलबारी सहाब वो उनकी वालिदा और उनकी शरीक है शमानिकस सहाबा जो रुकने जमाद हैं यह सब विरंची हास्पिटल में इस वक्त एडमिट हैं उसकी अहम वजह उनके जो साडू थे हमजल्फ व वो कोविट से मतासिर थे वो अपनी गाड़ी में उनको लेकर गए और उसके बास से यह मतासिर हुए और यह खुद हाट के पेशेंट है अभी ओपन हाट सरजरी हुआ था उनका तो रुपका महतरम इसका जो इलाज है वो है इहतियाद हद दर्जा इहतियाद और जो डॉक से बाहर ना निकले घर जरूरी हम जमाना हों एक जगा हम घरों को न जाएं दूसरे लोग हमारे घरों को ना आएं मीटिंग्स से इश्टिनाप करें देखने में या आया है कि बहुत सी मसाजिद में आज भी किसी खिसम के फिजिकल डिस्टिंस को मिंटें नहीं किया रहा ह गुजिश्टा जुमा मैंने अपने महले की मस्जिद में जुमा की नमास पढ़ी उसके बाद जरा आगे एक और मस्जिद है काफी बड़ी मस्जिद मेरा गुजर उधर से हुआ मैं किसी काम पर उधर गया मेरी टू विलर पर तो देखा कि वो मस्जिद खचा खच लोगों से भरी ही है कोई फिजिकल डिस्टेंस नहीं खांदे से खांदा लगा कर लोग मस्जिद के अंदर भरे पड़े हुए हैं फ्यान चल रहे हैं और लोग मस्जिद के अंदर मौजूद हैं अब बताईए अगर उसमें से खुदा ना खास्ता किसी एक आदमी को भी अगर एक भी वैरस केरिंग करने वाला अगर हो तो कितने लोगों को लगेगा कितने लोगों को फैलेगा डाक्टर साब ने बहुत सी अलामतें बताई लेकिन अब इस वैरस ने अपने शकलों को बदला है और शकल को बदलते हुए इस वक्त डाक्टर साब इसको भी अड्रेस करें त यसी भी सिंटम के बगएर आदमी पॉजिट्व हो रहा है। अब ही बंतु राम मोहन, जो मेर हैं हिद्रबाद के, उनको कोई सिंटम नहीं था। ना बखार, ना खांसी, ना गले में खराश, ना सांस लेने में तकलीफ, कोई सिंटम नहीं था। लेकिन जब उनका टेस्ट कर गया तो वो पॉजिट्यू निकले तो इस तरह वितौट सिंटम के पॉजिट्यू रहना और फिर वो कैरी करना और उसकी वजह से दूसरे लोगों का मुतासिर होना ये बहुत ही इस वक्त इसकी ये बदली हुई और इंतहाई खतरनाख खिसम की शकल है जो हमारे सामने आई है डक्टर साब जरा इसको भी एड्रेस कर लेते हैं बहुत अच्छा होता कि वितौट सिंटम कैसे आदमी पॉजिट्यू होता है गालिबान इस पर भी कोई पेपर और आएगा लेकिन सुरत इहाल इस वक्त ये पाई जाती है अब हमारी एड बहुत खरीब है और एड में बह बहुत जरूरी है कि जो खसाब आपका आएगा उसका टेस्ट करवाना बहुत जरूरी है अगर खुदाना खास्ता वो पाजिट्यू है और वो करोना कैरिंग है तो समझिए कि आपका पूरा गोश्ट और जहां जहां आप लेकर जाएंगे जिन जिन घरों को आप देंगे यह सब के फैलाने के बाइस बनेंगे अच्छी तरहा तमाम छुरियों को और तमाम आवजार को तमाम चीजों को सैनिटाइस करना बेहर जरूरी है एलानात या रहे हैं कि एदगाहों के अंदर नमाज नहीं होगी मस्जिद के अंदर दो दो तीन तीन जरूरत पढ़ने पर चार चार जमातें बनाएं और फिजिकल डिस्टेंस को मिल्टें रखते हुए नमास पढ़ें और हर नमास के बाद पोचा करें सैनिटाइस करें फिर उसके बाद नमाजियों के लिए मौका लें इस तरहा सुबा अगर पौने साथ बज़े से नमाज शुरू होती है तो इस तरहा इहतियात के साथ हम नमाज एईद भी इन्शालला मसाजित के अंदर जमात के साथ में अदा कर पाएंगे हैं वरना इन हालात के अंदर घर में नमास पढ़ी जाए जब हम फर्ज नमाज ही घर में पढ़ रहे हैं तो जाहर है कि एईद की नमास तो वाजिब नमास है और उसका पढ़ना इतना कोई मुश्किल नहीं है इसलिए कि फर्ज जब घर में पढ़ी जा रही है तो वाजब का पढ़ना मैं समझता हूं कि कोई बहुत अहम बात नहीं है लेकिन इसके बावजूद हमको साल में एक मरतबा नमास पढ़ी जाती है लोगों को शौक होता ह है यकीनान एक जजबा होता है तो इस इहतियात के साथ में करें और मसाज़ित कमेटी के लोगों को भी बताएं और फिर जहां तक कुर्बानी का तालुख है बहुत इहतियात और हद दर्जा इहतियात के साथ कुर्बानी हम करें खुर्बानी हम जरूर करें लेकिन पूरी और जो कई एक लोगों की खुर्बानी एक जगे की जा रही है वहां पर भी हद दर्जा जो इस्तिमाईी खुर्बानियां है इहतियात बहुत जरूरी है अगर जरा भी चूख हो जाए तो जितने लोगों को आप गोश्ट पहुँचाएंगे वो सब लोगों को यह वबाप फैलने का अंदेशा पहुए जाता है शदीद अंदेशा पहे जाता है और फिर यह सब बातों से ढरने और घबस की ज़ुरूरत नहीं है इन्शाल्ला उस वक्त तक हम जिन्दा रहेंगे जब तक मौत मी आती मौत आने तक इन्शालला जिन्दा रहेंगे हम और उसका वक्त मुकर्र है मौत का वक्त मुकर्र है मगर रात भर नीन क्यों नहीं आती जाहर है कि ये हमारा यकीन हो और फिर हमारा एमान पुख्टा हो तो इस वबा के अंदर जो सबसे अहम चीज़ है वो है सिल्फ कान्फिडन्स बीमार होने से पहले आदमी बीमार हो जाता है खौफ से बीमार हो जाता है अंदेशों से बीमार हो जाता है और आसानी के साथ वो वबा उस पर एटाक कर लेती है इसलिए अल्ला का करम है कि हम तो एमान वाले हैं हमारी अपनी एमानी गुवत को और ताखत को बरुए कार लाएं जो हमारी ये पॉजिटिव थिंकिंग है और आम तोर पर ये वबा उन लोगों को एटैक करती है जो निगेटिव थिंकिंग के अंदर मुब्तिला रहते है खौफ की नफसियात के अंदर मुब्तिला रहते है और फिर नमास पूरे खुश्यों खुजू के साथ में पुड़ है कि मैं रब काईनात की इस जमीं पर मैं अपने जिस्म के जो आला तरीन हिस्सा मेरी जबी है मैं उसको टेक रहा हूँ और मैं सिर्फ इस जबी को नहीं बलके जिस्म के एक एक रूम्टे को मैं अल्ला के सामने निचावर कर रहा हूँ इस शौर के साथ में अगर हम अबादत करें सजदे करें तो इन्शालला यह हमारे सजदे यह अल्ला के पास खबूल होंगे दुआ हर बला को टालती है और मुक्तसर तरीन दुआ जो आहदीस में आती है और नभी स्थावी रसूल ने नभी स्थावी से रिवायत की क्या तुम को मैं कोई ऐसी दुआ ना सिखाऊ जो तुम्हारे लिए कारामद हो तो नभी स्थावी से लोगों ने बड़े इश्टियाख के साथ में अर्ज किया अल्ला के रसूल जरूर तो आप स्थावी बताया कि आई ला जो जो खैर मुहम्मद तल्लाहु ले स्थावी ने हमने जिस शर्च से फितनों से वबाओं से पनाह तलब की है ऐल्ला मुझे भी पनाह दे दे ये इन्तिहाई मुक्तसर तरीन दौा है जो नभी सल्ले लाहुले सल्म तलब किया करते थे तो हम उसी की मताबियत के अंदर हम दौा मांगें और इस मौके पर हमारे अपने आइज़ा अकारिब इन लोगों को हम न भूलें अपने रुफ़का को न भूलें हमारे रुफ़का बहुत परेशानी की हालत में है इस वक्त तो इसलिए हम दूर रहकर भी उनकी जो खिदमत कर सकते हैं जरूर हम खिदमत करें और ये जो प्रोग्राम्स मजबूरी के आलम मे आनलाइन जूम और यूट्यूब पर पेश किये जा रहे हैं मकामी सता पर भी इसी नौवियत के प्रोग्राम्स करते हुए खास तोर पर चूंके नौजवान आनलाइन से जुन्डे में वो एक खिसम का इश्तियाख रखते हैं नौजवानों को एट्रैक करने के लिए इस तरहा के प्रोग्राम्स अगर आप जो हमारे मामूल के प्रोग्राम होते हैं इस्टिमार वो आप आनलाइन रखें मकामी सता पर तो मैं समझता हूं कि बहुत से लोगों को आप एक ट्रैक कर सकेंगे इसी तरहा के प्रोग्राम्स और भी डॉक्टर आतिफ इसमाईल डॉक् कि लेक्चर्स आप रख सकते हैं मुकामी सता के भी लेक्चर्स रख सकते हैं उन लोगों से गुफटगू करकर आप अपने मुकामी सता पर भी इस तरह के प्रोग्राम्स रखें और मुकामी लोगों को उसे जूनने की कोशिश करें तो हमारा रापता जो है वो बाकी रहेगा असल तो है हम भूल हम लोगों को न भूलें और लोग हमको न भूलें अगर हमारा राप्ता और कंटैक्ट हमारा लूज हो जाए कमजोर हो जाए तो लोग हमको फरामोश कर देंगे भूल जाएंगे चार साड़े चार मेहने होने को आ गए हैं हमारे इस्तिमात और तमाम चीज हैं activities मौकिफ हैं बंध हैं तो इस जरीय से हम CONTACTS को बढ़ाने की हम कोशिश करें घर में हैं तो फोन करें भोगों को बात करें ने कोएंगेज करने की कोशिश करें ये सब का हम घर में रहकर कर सकते हैं अगर और ज्यादा दिन आप लोगों से टच में नहीं आएंगे, तो लोग आपको भूल जाएंगे, अगर दो तीन साल वालिद बाहर रहकर आता है, तो बच्चे बापको भूल जाते हैं, मा को बताना पड़ता है कि बेटा ये आपके अबू है, तो जाहर है कि ये तो इनसानी मेहनों से भी हम कंटाक्ट करें, और जिस हद तक हम इस जरीए से लोगों को एड्रेस कर सकते हैं, हम एड्रेस करने की कोशिश करें, अभी चन्द दिन पहले दावत का प्रोग्राम हुआ था, उम्रा मुकामी नुजमा जिला अगरा का, शोब दावत मरकस की जानिब से, इस से पहले, बहुत ही अहम तरीन परसिनलिटी डिवलफ्मेंट फर सोशल चेंज, चार दिन का प्रोग्राम हुआ था, अभी तल्गू क्लासिस आनलाइन हमारी जारी हैं, जिसके अंदर एक सो बीस लोग शरीक हो रहे हैं, इसी तरह अरबी की क्लासिस का आगाज भी होगा, इ आनलाइन जो भी हम कर सकते हैं, इसको हम करने की कोशिश करें, और अरहम दोल्लाइ हमारे तमाम सेकरेटरी साहिबान इसके अंदर बहुत मसरूफ हैं और मशगूल हैं, और बहुत फिकरमन हैं, मैं उनकी इस फिकरमन्दी को सलाम करता हूं, और उम्मीद करता हूं, कि इस ज आजका रहा जिससे बड़ा फैदा खुद मुझे भी हासिल हुआ और यहाला का एकिना उवड को घुदान आपको भी हासिल हा होगा और इस प्रोगराम को और इस नौवित के प्रोगरामों को लोगों के दर्मियान में भी आम करने की कोशिश کریں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ خیر کا معاملہ فرمائے سہت و آفیت کے ساتھ میں رکھے اور وبائی امراض سے ہمیں محفوظ رکھے اور اللہ تعالیٰ اس وبا کو ختم کرے سسکتی بلکتیوی انسانیت کو اس سے نجات دے اور اس کو اس طرح ختم کرے کہ گویا کبھی وبا آئی ہی نہیں تھی اللہ تعالیٰ کن فیقون کا مالک ہے وہ علا کلی شیئن قدیر ہے اور اس کی خدرت کو انسانوں نے دیکھ لیا ہے اور اب اللہ سے ہم التجا کرتے ہیں کہ اللہ اس وبا کو آپ فوری ختم فرمائے اور انسانوں کو اس سے نجات دلائیں اور ہمارے جو رفقہ بیمار ہیں اللہ تعالیٰ انہیں شفاہ کاملہ اور آجلہ عطا فرمائے اور اس اصنا میں جو ہمارے رفقہ اور جو ہمارے اہباب اور جو مسلمان بھائی اور جو انسان جس دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں اللہ ان سے راضی ہو اور آپ تمام سے بھی اللہ راضی ہو اور خوش ہو اور اللہ تعالیٰ کی رضا اور خوشنگی کے لیے جو چھوٹے موٹے کام ہم انجام دیتے رہتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کا بھر پورا جرہ ہم کو عطا فرمائے وآخر دعوانا ان الحمد اللہ رب العالمین جزاک اللہ محترم امیر حلقہ جماعت اسلام ہند تلنگانہ جناب حامد محمد خان صاحب دوستو الحمدللہ آج کا پروگرام یہاں اختتام کو پہنچتا ہے آئندہ چند دنوں میں اسی طرح کے آن لائن میٹنگز ہم کریں گے جیسا کہ امیر حلقہ نے کہا کہ مقامی جماعتوں کو بھی اپنی اپنی سطح کے پروگرام سارگنس کرنا چاہیے میں اس میٹنگ میں موجود ذمہ داران سے خواہش کروں گا کہ وہ ہندوستانی سماج قیام عدل و قیست اور عمد کا تحفظ و ترقی یہ تین ڈپارٹمنٹس کے تحت مختلف activities اگر آپ policy program کو دیکھیں گے تو آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ یہ activities نام سے کیا جا سبتا ہے تو اب میں آئندہ چند دنوں میں جو activities ہم کرنے والے ہیں ان کا اعلان میں آپ کے سامنے کروں گا انشاءاللہ چار آگسٹ کو خیام عدل و قیست ڈپارٹمنٹ کے تحت ایک national level کا program ہم conduct کر رہے ہیں وہ ہے constitution and constitutional institutions are under seas ڈپارٹمنٹس یہ constitution پر اس وقت جو حملہ ہو رہا ہے اور constitutional institutions جیسے سی بی آئی ہے ای ڈی ہے سپریم کورٹ ہے اور election commission ہیں ان پر مرکزی حکومت جس طرح اپنے پنجے گاڑے ہوئے ہیں اس کے نتیجے میں ظاہر ہے کہ ملک کی جو سالمیت ہے اس کے لیے خطرہ ہے دراصل اس ٹاپک پر ایک اہم جو ہے online program چار آگسٹ کو شام ساڑھے ساتھ بجے ہوگا اس program کو مخاطب کریں گے professor مادابوشی سریدر صاحب جو rti کے national convener رہے ہیں اور اس وقت ڈلہی یونیورسٹی ہے ڈلہی یونیورسٹی کے ایک law university میں جی جی اور جس طرح جو ہے ڈلہی یونیورسٹی میں اس وقت تو وی سی ہے تو انشاءاللہ وہ اس کو مخاطب کریں گے اور یہاں تلنگانہ کے ایک professor ہے جلکرا سرینواز صاحب انشاءاللہ وہ بھی اس کو مخاطب کریں گے امیر حلقہ بھی انشاءاللہ اس meeting میں شریک رہیں گے اور بھی program من رہا ہے انشاءاللہ final جیسے ہی program ہوگا آپ حضرات کو ملے گا اور ایک اہم اطلاع میں آپ حضرات کو یہ دوں کہ august 20 تاریخ کو انڈیا جو ہے صد بھاونا دوس مناتا ہے صد بھاونا دوس کو ظاہر ہے کہ harmony day کی نام سے بھی بلائے جاتا ہے اس harmony day کو ہم ہندستانی سماج کے تحت جو صد بھاونا فورم مختلف مقامات پہ ہم قائم کر رہے ہیں قائم کرنے کا ہمارا منصوبہ ہے اس کے لیے بینپٹ ہوگا فائدہ ہوگا تو اس purpose کے لیے انشاءاللہ بڑے پیمانے پر 20 آگست کو صد بھاونا day ہم منائیں گے اور اس کے مختلف program سبھی design کیے جا رہے ہیں وہ بھی آپ حضرات کو بتا جائیں گے 8 آگست کو بھی ہم نے ایک slot book کیا ہے شام ساڑھے سات بجے کا وہ ہندوستانی سماج department کہتے ہیں انشاءاللہ وہ program بھی آپ کے سامنے آئے گا میں موجود سارے ہی participants سے اس بات کی خواہش کروں گا نہ صرف یہ program بلکہ جماعت اور اس کے sister organizations جو بھی program organize کر رہے ہیں اس میں آپ شریک ہوں اور آن لائن program میں گلچسپی رکھنے والے سارے ہی اہباب کو آپ جو ہے متوجہ کریں اب دیکھئے یہ program کو more than hundred لوگوں نے live دیکھا ہے اور youtube پر جو ہے کافی بڑی تعداد میں لوگوں نے اس کو view کیا ہے کہ بیٹھے بیٹھے اس طرح کی program ہم کرنے میں جو ہے کرنے سے ظاہر ہے جو جس connectivity کی ضرورت ہے سماس کے ساتھ وہ connectivity باقی رہ سکتی ہے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہماری ان کوششوں کاویشوں کو خبول فرمائے اور جس مقصد کے تحت یہ program ہم کر رہے ہیں اللہ تبارک و تعالی اس مقصد میں ہم کو جو ہے کامیابی عطا فرمائے میں آخری میں اللہ تبارک و تعالی سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو صحت عطا فرمائے ہم میں جو بیمار ہیں انہیں شفاہِ آجلہ کاملہ عطا فرمائے اور ہمارے رشتداروں میں دور کے لوگوں میں پہچان کے لوگوں میں जो लोग बीमार हैं अल्हा तबारकु ताला जल्द अजल्द उन्हें शिफाए आजिला कामिला अता फर्माएं और अल्हा तबारकु ताला हमारी मदद को मस्दद पर्माएं आमेन